आज हम बात करेंगे आपके करियर के नंबर गेम की आपके करियर की और आपके अंक की बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जनम की तारीख तो पता होती है लेकिन साल में कन्फ्यूज होते हैं कि मैं किस साल में पैदा हुआ 65 में हुआ, 66 में हुआ, ये कन्फर्म नहीं है हाँ जनम की तारीख मुझे पता है और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जन्म की तारीख तो पता है, लेकिन जन्म का समय नहीं पता, इस्थान नहीं पता, तो ऐसी स्थिती में केवल और केवल अपनी जन्म तारीख से आप जान सकते हैं कि आपकी सिछा की स्थिती कैसी रहेगी, आपके पढ़ाई की स्थिती कैसी, आपका करियर कैसा, और कर चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं लेकिन सबसे पहले जानते हैं सप्ताह का मंत्र क्या है इस सप्ताह का मंत्र है ओम रूद्राय नमहा ओम रूद्राय नमहा बहुत बार ऐसा होता है कि परिवार में किसी परिजन का देहांत हो जाता है या किसी मित्र का देहांत हो जाता है और हम बहुत दुखी होते हैं उस दुख से उबर नहीं पाते अगर आपके जीवन में ऐसा हुआ है या आप उस दुख से गुजर रहे हैं तो आपके लिए ये मंत्र बहुत प्रभावशाली है मंत्र ह अम रूद्राय नमहा, इस मन्तर का निरंतर अगर आप जब करेंगे, तो किसी व्यक्ति के नर रहने पर जिस तरह का दुख पैदा होता है जीवन में, उस दुख को समाप्त करना आसान होगा, और जब भी आपके मन में दुख का भाव पैदा हो, जब भी आपके मन में का भाव पैदा हो दो बार, चार बार, दस बार इस मंत्र को कहिएगा आपकी दुख, आपकी पीडा की स्थिती में सुधार होगा चलिए अपने विशे पर आते हैं हम आपको आज बताने वाले हैं कि आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपकी सिक्षा कैसी होती है आपका करियर कैसा रहता है और साल 2023 में आपका करियर कैसा रहने वाला है सबसे पहले जानते हैं कि आपकी जन्म की तारीख का आपके करियर से क्या संबंध है देखिए आपकी जन्म की तारीख का संबंध किसी एक विशेश ग्रह से होता है जो बेसिक नंबर हैं मूल अंक हैं वो कुल मिलाके एक से लेकर नौ तक हैं उसके बाद दस या दस के आगे के जो नंबर हैं वो मूल अंक नहीं हैं वो कमपाउंड नंबर हैं तो मूल अंक एक से लेकर नौ तक हैं और हर अंक का संबंध एक विशेश ग्रह से है उस ग्रह से व्यक्ती का जीवन पूरी तरह से निर्धारित होता है अगर आपका नंबर एक है तो आप सूरी से प्रभावित रहेंगे जीवन भर अगर आपका नमबर 6 है तो आप पूरी तरह से जीवन में शुक्र से प्रभावित रहेंगे तो जिस तरह का नमबर है आपकी जन्म की तारीख का उस तरह का ग्रह पूरी तरह से आपके जीवन को निरधारित करेगा और उसी ग्रह से संबंध रखता हुआ करियर व्यक्ति आम तोर पर अपने जीवन में चुनता है जिस तरह के नंबर का जिस तरह के अंक का आपके उपर जादा प्रभाव होता है वैसे ही करियर की तरफ आप जाते हैं या वैसे ही करियर का चुनाव करते हैं अगर उसके विपरीत दिशाओं में करियर होता है तो व्यक्ति के जीवन में बाधा आ जाती है यानि अगर आपका अंक कहता है कि आपको व्यापार करना चाहिए और आप नौकरी करने लगते हैं तो आपकी नौकरी में बाधाय आनी शुरू हो जाती है यानि जिस तरह के करियर का इशारा होता है उस तरह के करियर की तरफ जाना चाहिए अलग-अलग वर्षों का और अलग-अलग महीनों का भी अंक होता है जैसे मान लिया 2023 का अंक है 7 और 2023 में अपरेल का अंक है 4 तो 2023 में अप्रेल का जो अंक है वो हो जाएगा 2 क्योंकि वो हो जाएगा 11 तो अलग-अलग वर्षों और अलग-अलग महीनों के अंक होते हैं और इन अंकों का प्रभाव आपके जीवन पर जरूर पड़ता है यानि अगर हम बहुत गहराई से समझना चाहें तो केवल आपकी जनम की तारीक से जान सकते हैं कि किस साल में आपका करियर कैसा रहेगा और किस साल के किस महीने में आपको सफलता मिलेगी और किस साल के किस महीने में आपके लिए मुश्किलें पैदा होंगी तो अगर आपको अपने जन्म का साल नहीं पता है जन्म का समय नहीं पता है कोई बात नहीं केवल जन्म की तारीख के आधार पर भी आप बहुत कुछ जान सकते हैं और बहुत कुछ पा सकते हैं बात करते हैं नमबर एक की वन नमबर की अगर आपकी जनम की तारीख किसी भी महीने की एक तारीख है दस तारीख है उननीस तारीख है या अठाइस तारीख है तो इसको जोड़ करके देखिए इसका नमबर आता है एक यानि ये एक नमबर वाले लोग हैं और एक नमबर वाल का संबंद होता है सूर्य के साथ यानि जिनकी भी जन तारीख का जोड टोटल एक आता है उनका संबंद होता है सूर्य से इनकी सिक्षा में सामान निरूप से बाधाएं आती ही हैं आम तोर पर आप देखेंगे कि एक अंकवालों की शुरुवाती सिक्षा बहुत अच्छी हो जो मिडल एज की सिक्षा है जो मध्य की सिक्षा है आम तोर पे 15-16 साल से लेके 28-30 साल तक वहाँ पर थोड़ी प्राबलम होती है उसके बाद ठीक हो जाता है यानि मध्य में सिक्षा प्राप्ट करने में इनको दिक्कत होती है अगर आपका नंबर एक है तो आपके लिए साशन का छेत्र प्रसाशन का छेत्र चिकित्सा का छेत्र और राजनीती का छेत्र आपको फायदा पहुँचा सकता है इन छेत्रों में सफलता पाने की संभावना आपके लिए ज़ादा होती है अगर आपका अंक एक है तो आप किसी भी छेत्र में रहिए आप स्विद्याले के अध्यापक बन जाएं या चतुर्त श्रेडी के करमचारी बन जाएं जिस भी छेत्र में रहेंगे उस छेत्र का नेत्रित्व करेंगे लीडिंग केपैसिटी नेत्रित्व करना एक अंक वालों के पास जरूर होता है इसलिए अगर ये छोटी जगां पे भी रहेंगे तो वहाँ पे भी चीजों को कंट्रोल करेंगे नेत्रित्व करेंगे इसकी संभावना रहती है जीवन के आरंब से ही इनके करियर की शुरूरात हो जाती है यानि आम तोर पे एक अंक वालों का करियर उम्र के 18-20 साल से ही शुरू हो जाता है करियर इनका थोड़ा जल्दी शुरू होता है अब करियर को बहतर बनाना चाहते हैं आपका जो भी करियर हो अगर अंक एक है आपका और आप चाहते हैं कि आपका करियर अच्छा हो तो आपको भगवान सूर्य की उपासना करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल भगवान सूरी को समर्पित करें सूर्य देव के मंत्र का जब करें या आदित्य हृदय इस्तोत्र का पाठ करें रोज सवेरे ऐसा करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा यानि आप अगर करियर में किसी भी तरह की मुश्किल से परेशान है और आपका अंक एक है तो सूर्य देव की उपासना करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में अगर हम देखें तो आपके करियर में थोड़ा सा उतार चड़ाव दिख रहा है इसलिए साल 2023 में सूर्य की निरंतर पूजा करने से आपको लाब अवश्य होगा अगर आपके जन्म की तारीख है महीने की दो तारीख ग्यारा तारीख, बीस तारीख या उनतिस तारीख तो इसका मतलब ये है कि आपका जो बेसिक नंबर है आपका जो मुख्य नंबर है वो है दो और अगर आपका मुख्य नंबर दो नंबर है तो आपके करियर से इसका क्या संबंद है देखिए दो नंबर वालों का संबंद होता है पूरी तरह से चंद्रमा के साथ मून के साथ अगर आपका नंबर दो है तो आपका जो मुख्य ग्रह है आपका जो मुख्य प्लैनेट है वो ग्रह है चंद्रमा और ये काफी परिश्रम से अपनी सिक्षा पूरी करते हैं आम तोर पे दो अंकवालों की सिक्षा अच्छी होती है लेकिन बीच में एक बार जटका जरूर लगता है तो ये बहुत परिश्रम करते हैं तब जाकर के इनकी सिक्षा पूरी होती है ऐसा देखा गया है, मेहनत के बाद ही सिक्षा इनकी पूरी हो पाती है अगर हम इनके खेत्र की बात करें तो दो अंकवालों के लिए कला का खेत्र, फिल्म का खेत्र, चेकिचसा का खेत्र, नेवी का खेत्र, सिक्षा का खेत्र और खान-पान का जो छेतर है, खान-पान का जो फील्ड है वो इन्हें सूट करता है ये बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं अगर हम करियर में इनके गुण देखें कि करियर में इनके गुण क्या है करियर में इनकी ताकत क्या है तो अंक दो वाले बड़े अच्छे मेनेजर होते हैं और कठिनाईयों को सरलता से सुलजा लेते हैं दो अंक वाले अगर किसी भी जगह काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं या अपना स्वतंत्र काम कर रहे हैं आप इनसे बात करके देखिए तो आप देखेंगे कि आपकी समस्याएं सुलज गई हैं क्योंकि ये कठिन से कठिन समस्या को सुलजा लेते हैं और कठिन से कठिन इस्थिती को पार कर जाते हैं अपनी मेहनत की बज़ा से और अपनी बुद्धी की बज़ा से आम तोर पर करियर की शुरुवात में इनको विलंब होता है थोड़े समय तक शुरू में लगबग 23-24 साल की उमर तक करियर शुरू करते हैं फिर ब्रेक होता है और फिर 28-30 के बाद जो करियर होता है वही करियर इनका लंबे समय तक चलता है तो आम तोरपर करियर की शुरुवात में इनके लिए विलंब की संभावना बनती है अगर आपका नमबर 2 है और आप चाहते हैं कि आप करियर में सफलता पा सके आपको सफलता मिले तो इसके लिए भगवान शिव की उपासना आपको करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल भगवान शिव को समर्पित करें और रोज सुबह शाम दोनों समय एकसो आठ बार नमः शिवाय का जब करें अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें तो निश्चित रूप से करियर की जो भी बाधाएं आपके जीवन में हैं वो बाधाएं आपकी दूर हो जाएंगी साल 2023 में आपको अपने करियर में बड़े बदलाव करने पड़ सकते हैं इस साल में आप अपने करियर में बड़े बदलाव जरूर करेंगे और अगर ये बड़ा बदलाव होता है इस साल में आपके करियर में तो ये बड़ा बदलाव आपके लिए फाइदेमंद बना रहेगा बात करते हैं नंबर 3 की यानि अंक 3 की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की 3 तारीख है 12 तारीख है 21 तारीख है या 30 तारीख है तीन, बारह, इकिस या तीस तारीख को अगर आपका जन्म हुआ है तो आपका जो मुख्य अंक है वो अंक है तीन, थ्री आपके अंक का सीधा संबंद होता है ब्रिहस्पती के साथ जुपिटर के साथ और तीन अंक वालों को सामानितह अंक जोतिश में बुधिमान और ज्यानवान माना जाता है इसलिए अंक तीन वालों के सिक्षा की स्थिती और बुध्धी की स्थिती हमेशा अच्छी रहती है इनको सिक्षा के छेत्र में, धर्म में, कानून में, मीडिया में और सलाहकारिता में कंसल्टेंसी काउंसिलिंग के छेतर में लाब होता है तीन अंक वाले ज़्यादा तर सामान नहीं बेचते अपनी स्किल बेचते हैं, अपना दिमाग बेचते हैं, अपनी सलाह बेचते हैं बहुत अच्छे अच्छे बड़े वकील या बहुत अच्छे अच्छे बड़े सलाहकार आपको तीन अंकवाले दिखाई देंगे ये अपनी स्किल से पैसा कमाते हैं, अपनी वानी से पैसा कमाते हैं, सामान बेचकर पैसा नहीं कमाते हैं अब करियर की अगर बात करें तो करियर की शुरुआत में लगभग उम्र के 28-30 साल तक इनको बहुत संघर्ष करना पड़ता है उम्र के 30 साल तक इनका संघर्ष जादा रहता है और आम तौर पर पीस वर्ष के बाद इनका करियर जादा बेहतर शुरू होता है ऐसा देखा गया है उम्र के जब तीस वर्ष इनके पूरे हो जाते हैं तब इनके करियर में सफलता की संभावनाएं जादा बनती हैं अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं और आपका अंक तीन है तो आप भगवान विश्नु की श्री हरी की उपासना करें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और तीन अंक वालों को मैं बता दूँ कि आप रोज सवेरे विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें या रोज सवेरे 108 बार एक मंत्र पढ़ें ओम नमो नारायडाय ओम नमो नारायडाय इस मंत्र का नित्य प्राता जब करें या विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें आपका करियर अच्छा रहेगा साल 2023 में आपका करियर भी बदलेगा और जिस स्थान पर नौकरी करते हैं जिस एरिया में नौकरी करते हैं वो एरिया भी वो स्थान भी आपका बदल जाएगा अब हो सकता है आप दिल्ली में नौकरी करते हूं आप गुडगाओं चले जाएं आप दिल्ली में नौकरी करते हूं बैंगलो और हैजराबाद चले जाएं यानि साल 2023 में करियर में बदलाव करेंगे और करियर में बदलाव के अलामा आपके स्थान में भी बड़े परिवर् यह समभावना दिखती है अगर आपकी जन्म की तारीख महीने की चार तारीख है तेरा तारीख है, बाइस तारीख है या इकतिस तारीख है तो आपका जो मुख्य नंबर है, आपका जो बेसिक अंक है वो है चार चार नंबर को अंक जोतिश में सरवाधिक रहस्यमई अंक माना जाता है ओकल्ट पावर के साथ इनको हम सब मानते हैं इस अंक का जो स्वामी है वो है राहू इसलिए चार अंक वालों का संबंध होता है राहू के साथ आम तोर पर सिक्षा में उतार चड़ाओ बना रहता है सिक्षा लगातार स्मूथली नहीं चलती हां रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं और उसमें भी बाधाएं बहुत आती हैं कभी कभी घर की जिम्मेदारियों की वज़ा से भी इनके लिए पढ़ाई कर पाना थोड़ा कठिन हो जाता है ये पढ़ते कुछ और हैं करते कुछ और हैं पढ़ाई करी इंजीनियरिंग की और काम कर रहे हैं रिस्टोरेंट का पढ़ाई करी होटल मेनेजमेंट की और नोकरी कर रहे हैं टीचिंग की पढ़ते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, अक्सर इनका करियर अचानक से जीवन में सामने आता है और अचानक से उस करियर को एडॉप्ट कर लेते हैं अब चार अंकवालों के लिए कंप्यूटर, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोनिक्स, जोतिश और मार्केटिंग के खेत्र उत्तम होते हैं जिन छेत्रों में टेक्नलोजी हो जिन छेत्रों में रहस्य हो या जिन छेत्रों में चीजों की गहराई तक जाना होता हो ऐसे छेत्र इनको ज़्यादा सूट करते हैं सामान्यतह कम आयू से करियर शुरू हो जाता है इनका आम तोर पे चार अंको वालों का करियर उम्र के 22-23 साल के आसपास से शुरू होता है और वहाँ से ये पैसा कमाना शुरू कर देते हैं अगर आपका अंक चार है तो चार अंक के बारे में तो ये जान लीजिए कि चार अंको वालों का जीवन कभी सीधा नहीं चलता वो हमेशा उतार चड़ाओ के साथ ही चलता है चाहे वो करियर हो चाहे वो विवा हो चाहे वो उनकी जिन्दगी हो तो अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं और आपका नंबर चार है तो भगवान शिव की उपासना आपके लिए लाबकारी रहेगी जितना संभव हो रोज सुबा शिव जी को जल चड़ाएं और सुबा के समय रोज 108 बार नमः शिवाय का जब करें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में अगर कोई बड़ा निर्ड़े लेने जा रहे हैं कि मैं अब नौकरी छोड़कर व्यवसाय करूंगा या मैं ये व्यवसाय बंद करके कोई और काम करूंगा कोई बहुत बड़ा निर्ड़े अगर साल 2023 में आप लेने जा रहे हैं तो उसको लेकर के सावधान रहिएगा बहुत सोच विचार करके निर्ड़े लीजिएगा वही आपके लिए बेहतर होगा अब बात करते हैं नमबर पांच की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की पांच तारीख है 14 तारीख है या 23 तारीख है तो आपका जो मुख्य अंक है वो है पांच फाइव पांच अंक का जो स्वामी है उसे कहते हैं बुद्ध यानि मरकरी पांच अंक वालों का जो स्वामी होता है पांच अंक पर जिस ग्रह का प्रभाव होता है वो ग्रह होता है बुद्ध आम तोर पर इनकी सिक्षा मध्यम रहती है इनकी सिक्षा एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई ठीक तरीके से कर लेते हैं लेकिन नॉर्मल स्टुडेंट होते हैं एवरेज विद्यारती होते हैं पाँच अंक वाले पैसे को जानने में और पैसे को समझने में बड़े मास्टर होते हैं कितना पैसा कहां से लाना है और कितना पैसा कहां पर खर्च होगा इसको लेकर के बहुत अलर्ट रहते हैं तो पाँच अंक वालों के लिए बैंक का छेत्र, फाइनेंस का छेत्र, मार्केटिंग का छेत्र और commerce का खेत्र इनके लिए उत्तम होता है जहां पर पैसे रुपए का लेन देन होता हो पहले नंबर पे या दूसरे नंबर पे जहां पर चीजों को manage किया जाता हो जहां पर चीजों का management देखा जाता हो ऐसे खेत्र इनके लिए बहुत उत्तम होंगे और पांच अंक वाले भी दो अंक के जैसे बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं तो हर तरह की स्थिती को अच्छी तरह से मैनेज कर सकते हैं अच्छी तरह से मैनेज कर लेते हैं इनका करियर शुरुआत में कुछ और होता है शुरुआत करते हैं किसी छोटी नौकरी से, किसी छोटे कारोबार से और बाद में अपना करियर बदल करके ये अच्छी जगह पे जाते हैं आम तोर पे उम्र के 24-25 साल से इनका करियर शुरू होता है और उसके बाद इनके सफलता की संभावनाएं जादा हो जाती है पांच है अंक पांच है तो करियर में सफलता के लिए भगवान गणेश की उपासना करें बहुत अच्छा होगा रोज सुबह भगवान गणेश को दूरुआ अर्पित करें गणपती अथर्व शीर्स का पाठ करें या ओम गण गणपते ये नमह इस मंत्र का जब करें आपके लिए बहुत शुबहोगा साल 2023 में ये एक साथ अलग अलग बहुत सारे काम करने का प्रयास करेंगे और वो इनके लिए बहतर होगा छोटे छोटे बहुत सारे काम ये कर सकते हैं इसकी संभावना इनके लिए बनती है अंक छे की बात करते हैं अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की छे तारीख है 15 तारीख है या 24 तारीख है तो आपका मुख्य अंक है 6 6 अंक का जो स्वामी है वो है शुक्र यानि Venice 6 अंक का संबंध होता है शुक्र के साथ सिक्षा के मामले में ये काफी परिवर्थन करते हैं शुरुवात में डॉक्टर बनना चाते हैं डॉक्टरी में सलेक्शन नहीं होता टीचिंग में आ जाते हैं या शुरुवात से सिविल सर्विस की तैयारी करना चाते हैं वहां सलेक्शन नहीं होता किसी और छेतर में चले जाते हैं यानि टारगेट कुछ और होता है परिडाम कुछ और होते हैं सिक्षा के मामले में बार-बार परिवर्तन करते हैं और तब जाकर एक छेतर में रास्ता बना पाते हैं और आम तोर पे इनका रास्ता बनता है उम्र के 28-30 साल के आसपास या इनके विवाह के बाद अगर आपका नंबर छे नंबर है तो आपके लिए फिल्म, मीडिया, चिकित्सा, रसायन यानि केमिकल, आभूशन, सौन्दर्य और सिक्षा का छेतर उत्तम रहेगा इनसे संबंदित छेतरों में अगर आप कोशिश करें तो लाब होने की संभावना जरूर बनेगी खास तोर से अगर छे अंक वाले मीडिया में, फिल्म में, क्रियेटिविटी के सेक्टर में, लिखने में, म्यूजिक में अगर जाएं तो सफलता इनको जल्दी और ज़्यादा मिल पाती है करियर इनका जल्दी शुरू होता है, आम तोर पे 24 साल के आसपास करियर शुरू हो जाता है, लेकिन ये सफल होते हैं ज़्यादा तर उम्र के 30 वर्ष के बाद अगर आप अपने करियर में सफलता पाना चाहते हैं और आपका नंबर है 6, आपका अंक है 6, तो मा लक्ष्मी की उपासना करना आपके लिए फाइदे मन्द होगा, रोज लक्ष्मी जी के सामने दीपक जला करके उनसे प्रातना करें आपको लाब होगा और याद रखिये लक्ष्मी जी की पूजा अकेले नहीं की जाती, तो अगर आप लक्ष्मी जी की पूजा करेंगे, तो साथ में भगवान गडेश की या भगवान विश्नु की पूजा भी जरूर करियेगा, वो आपके लिए जरूरी होगा साल 2023 में पक्के तौर पर आपके करियर में परिवर्तन होगा, प्रमोशन, एप्रेजल, इंक्रिमेंट होने की संभावना है और इस साल में आप स्थान बदल करके किसी नई जगां पर जा करके रहने का, किसी नई जगां पर जा करके काम करने का विचार कर सकते हैं अगर आपकी जर्म की तारीख किसी भी महीने की साथ तारीख है सोला तारीख है या पच्चिस तारीख है तो आपका जो बेसिक नंबर है आपका जो मुख्य नंबर है वो है साथ और साथ का संबंद होता है केतू के साथ सामान्यतह साथ अंकवाले पढ़ाई में बड़े ब्रिलियंट नहीं होते academics जो है पढ़ाई का जो मामला है वो इनके लिए साधारन होता है मध्यम रहता है लेकिन ये intelligent बहुत होते हैं बुद्धिमान बहुत होते हैं creative बहुत होते हैं degree और पढ़ाई साधारन होती है लेकिन बुद्धिमान बहुत और creative बहुत होते हैं किस पुरानी चीज को नए तोर से कैसा कर देना है या नए नए ideas आना नई नई सोच विचार आना या चीजों को अच्छी तरह से present करना ये साथ अंकवाले जानते हैं आपके लिए engineering का छेत्र, तकनीक, management, creativity, philosophy यानि दर्शन या यात्राओं का छेत्र अच्छा होता है साथ अंकवाले लिखते बहुत अच्छा हैं अगर इनको थोड़ा guide किया जाए तो बड़ी अच्छी किताबें, बड़ी अच्छी script, बहुत अच्छी story ये सब लिख सकते हैं और बड़े अच्छे philosopher भी होते हैं अगर इनका interest दर्शन शास्त्र में चला गया, philosophy में चला गया, गीता का अध्यन करने लगे तो आप समझें कि इनका जीवन बदल जाता है लेकिन इनकी मुश्किल ये है कि एक जगा पर टिक करके नई रह पाते बहुत जल्दी इनको बोरियत होने लगती है कि पांच साल से इक जगा नौकरी कर रहा है, नौकरी बदल लो तो साथ अंकवाले इंटेलिजेंट होते हैं, बुद्धिमान होते हैं और सही दिशा मिले तो तरक्की भी काफी करते हैं करियर में इनके आप देखेंगे साथ अंकवालों के कि हर 4-5 साल में इनके या इनके जीवन साथी के करियर में उतार चड़ाव जरूर आता है ऐसा इंटर्वल के साथ फिक्स होता है आता जाता रहता है ऐसा देखा गया है एक समय के बाद अपना काम करना पसंद करते हैं बहुत समय तक नौकरी करने में विश्वास नहीं रखते कुछ समय तक लगभग उम्र के 34-35 साल तक आप इनको देखेंगे कि ये नौकरी करेंगे या किसी के अंडर में काम करेंगे 34-35 साल के बाद ये अपना काम करना पसंद करते हैं और अपना काम बढ़िया तरीके से आगे बढ़ा पाते हैं अगर आप करियर में सफलता चाहते हैं तो आपको भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए जितना आप शिव जी की पूजा करेंगे उतना ही जादा आपके लिए बेहतर होगा रोज, सुबह, शाम, नमह, शिवाय का जब करिये जब भी मौका मिले किसी भी जगा जा रहे हैं वहाँ शिव जी के दर्शन करते रहे हैं क्योंकि आप यात्राएं बहुत करते हैं तो हर स्थान पर जो पवित्र शिव मंदिर है उसमें दर्शन करते रहिए साल 2023 में आपको करियर में हर तरह की सफलता मिल सकती है साल 2023 आपका ही साल है तो करियर में आपको आउट ओफ तर्न बिणा किसी प्रयास के सफलता मिलेगी यह संभावना दिखती है बात करते हैं अंक आठ की अगर आपका जन्म दिन किसी भी महीने की आठ तारीख को हुआ है सत्रा तारीख को हुआ है या छबीस तारीख को हुआ है तो आपका मुख्य अंक है आठ और आठ के स्वामी होते हैं शनी यानि आपके जर्म की तारीख का संबंद है शनी के साथ आठ अंक वालों की सिक्षा अच्छी होती है और बहुत सारी पढ़ाई बहुत लंबे समय तक ये करते ही रहते हैं लेकिन रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं पढ़ाई कर लिया, छे महने नौकरी की फिर कोई डिपलोमा कर लिया फिर एक साल नौकरी की फिर कोई और कोर्स कर लिया तो सिक्षा की स्थिती अच्छी रहती है लेकिन रुक रुक कर और टूट टूट कर सिक्षा इनकी हो पाती है अकसर देर होती है पढ़ाई में लेकिन जो मनचाही सिख्षा ये चाहते हैं जिस तरह की पढ़ाई करना ये चाहते हैं वो पढ़ाई ये निश्चित रूप से कर ले जाते हैं वो पढ़ाई इनकी निश्चित रूप से पूरी हो जाती है आठ अंक वालों के लिए फैक्टरी का काम, इंड़स्ट्री, लोहा, कोईला, सिक्षा और कानून के छेत्र आपके लिए उत्तम होते हैं अब आठ अंक शनी का अंक होता है तो आठ अंक वालों के साथ एक बात समझे है कि ये कोई भी नौकरी करते हैं, इनको मेहनत थोड़ी ज़ादा करनी पड़ती है दूसरों का काम भी अपने सर पे ले लेते हैं, दूसरों की जिम्मेदारियां भी ले लेते हैं इसलिए आप जादा तर देखेंगे आठ अंकवालों को कि वो दो घंटा ओफिस में जादा बिताते हैं क्योंकि वो मेहनत जादा करने के आदी होते हैं दूसरा ये है कि आठ अंक के साथ एक बात बड़ी प्रॉमिनेंट होती है कि आठ अंकवाले उम्र के 40 साल से लेके 60 साल तक जीवन में जादा सफलता पाते हैं इस उम्र में सफलता की संभावनाय सरवत्तम होती हैं और आठ अंकवाले अपने जन्म स्थान से अपने नेटिव प्लेस से जितना दूर जाएं करियर उनके लिए उतना ही अच्छा होता है गैसा पहले बताया कि करियर की शुरुवात इनकी जल्दी होती है 22 साल की उम्र में आम तोर पे करियर शुरू होता है लेकिन करियर में सफलता पहली मिलती है 30 साल की उम्र में और दूसरी सफलता मिलती है 49-40 साल के बाद अब अगर आपका नंबर आठ है आप आठ के अंक से प्रभावित है तो करियर में सफलता के लिए आपको शनी देव की उपासना करनी चाहिए रोज-शाम को 108 बार अगर आप शनी मंतर का जब करें ओम-शंग-शने-शराय-नमहाँ ओम-शंग-शने-शराय-नमहाँ इस मंतर का रोज-शाम को 108 बार जब करें आपके लिए बहुत अच्छा होगा ऐसा लग रहा है कि साल 2023 में आप अपने पुराने करियर को छोड़ करके पुराने करियर को त्याग करके नए करियर की शुरुआत कर पाएंगे बात करते हैं अंतिम मूल अंक की जो है नो नमबर अगर आपकी जन्म की तारीक किसी भी महीने की नो तारीक है 18 तारीक है या 27 तारीक है तो आपके उपर जिस ग्रह का प्रभाव है वो ग्रह है मंगल आपकी जन्म की तारीक का संबंध है मंगल के साथ और नो अंक वालों की सिक्षा की स्थिती मध्यम रहती है एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई इनकी आम तोर पर कुछ अलग तरह की सिक्षा ग्रहन करते हैं जैसे कला के छेतर में चले गए परिवार में सब इंजीनियर हैं अपने आल्ट के फिल्ड में चले गए या परिवार में सारे लोग प्रसाशनिक सेवा में हैं अपने टीचिंग में चले गए कुछ अलग तरह की कुछ हट करके सिक्षा ग्रहन करते हैं ऐसा देखा गया है नो अंक बड़ा उर्जावान अंक है बड़ी ताकत होती है नो अंक के पास मंगल की अपूर्व शक्ती होती है इसी लिए नो अंक वाले अगर सेना में जाएं पुलिस में जाएं प्रसाशन में जाएं फैक्टरी का जमीन का काम करें या ऐसा काम करें जहां पर मेहनत जादा करनी पड़ती हो तो वो छेतर इनके लिए बहुत बढ़िया रहता है नो अंक वालों को एक बात समझनी चाहिए कि आप कोशिश करिए कि आप ऐसे छेतर में जाएं जहां पर आपका वर्चस्व कायम रहे क्योंकि नो अंक वाले किसी के अंडर में नहीं रहेंगे और अगर रहेंगे तो अपने बॉस के उपर सवार हो जाएंगे ये कहीं भी रहें लोगों को अपनी बात मनवा लेते हैं इनके अंदर वो ताकत है वो खूबी है कि जो काम कोई नहीं करवा सकता दस लोगों से वो काम नो अंक वाले समझा के बुझा के दबाव बना करके वो काम करवा लेते हैं करियर की शुरुवात इनकी काफी कम उम्र से हो जाती है 23 साल की उम्र में इनका करियर या 24 साल की उम्र में इनका करियर शुरू हो जाता है तो 9 अंक वाले बड़े उर्जावान हैं लेकिन 9 अंक वालों की करियर की एक बड़ी मुश्किलिये है कि ये किसी के अंदर में रहना पसंद नहीं करते और इसी वज़ा से इनके नौकरी में इगो क्लेश या बाधाएं आती रहती है अगर आपका अंक 9 का अंक है तो आप अपने करियर में सफलता के लिए हनुमान जी की उपासना करिए और हम सब जानते हैं कि हनुमान जी की पूजा तो घर घर में बच्पन से हम करते आ रहे हैं हनुमान 40 सुबा शाम एक एक बार पढ़िए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में कोई रिस्क मत लीजिएगा अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि मैं नौकरी बदलूंगा या नौकरी छोड़ करके मैं व्यापार में जाऊंगा ऐसा कोई भी गलत निर्ड़े मत लीजिएगा वरना आप मुश्किल में आएंगे जैसा आपका करियर चल रहा है वो बिलकुल ठीक है उसको उसी तरह से चलने दे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अब अलग-अलग अंकों के माध्यम से आपने समझ लिया कि आपका करियर कैसा हो सकता है करियर के बारे में कुछ अंकों के टिप्स आपको देते हैं कुछ नंबर के टिप्स आपको देते हैं जिन नंबरों का प्रियोग करके आप अपने करियर को बहुत अच्छा बना सकते हैं देखिए अगर आपको नौकरी में या करियर में पैसे की दिक्कत आ रही हो या पैसे की समस्या आ रही हो तो एक सफेद कागस पर वाइट पेपर पर गुलाबी रंग से सिक्स यानि छे लिख करके अपने पास रखना शुरू कर दिजिए और इस छे नंबर को हर साल में बदलते रहिएगा बढ़िया रहेगा अगर आप अपनी नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हो और नौकरी में परिवर्तन ना हो पा रहा हो तो आप एक नीले कागस पर या सफेद कागस पर ही सही ब्लैक पिन से या ब्लैक नंबर से आठ लिखिए एट और इसको अपने पास रखना शुरू करिए आप नौकरी में बदलाव भी कर पाएंगे और अगर नौकरी नहीं मिल पा रही है तो आठ के अंक के प्रियोग से आपको नौकरी मिल जाएगी तीसरा नंबर है अगर आप प्रमोशन चाहते हों आप चाहते हों कि आपको उच्च पत की प्राप्ती हो तो आप एक सफेद कागस पर लाल रंग से लिखिए और इस नंबर को अपने पास रखिए साल भर के लिए ये आपको करियर में उच्च पत देने में करियर में सफलता दिलाने में आपकी सहायता करेगा और सबसे कीमती नंबर अंक जोतिश का है नंबर 24 24 जीवन में अगर करियर से संबंदित या वैसे भी अगर कोई मुश्किल है आप एक सफेद कागस पर या गुलाबी कागस पर 24 लिख करके रखें और सफेद कागस पर अगर 24 लिख करके रखें तो जादा बहतर होगा 24 का नंबर बहुत मैजिकल नंबर है वो जीवन के संघर्ष को घटा देता है और जीवन में सफलता की मात्रा बढ़ा देता है तो अगर आप वाइट पेपर पर पिंक कलर से 24 लिख करके रखते हैं आपने पास तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव आपके पैसे के मामले में आपके करियर के मामले में और आपके सफलताओं के मामले में शुब तरीके से जरूर पड़ेगा आज हम बात करेंगे आपके करियर के नंबर गेम की आपके करियर की और आपके अंक की बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जनम की तारीख तो पता होती है लेकिन साल में कन्फ्यूज होते हैं कि मैं किस साल में पैदा हुआ 65 में हुआ, 66 में हुआ, ये confirm नहीं है हाँ जनम की तारीख मुझे पता है और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जन्म की तारीख तो पता है लेकिन जन्म का समय नहीं पता, इस्थान नहीं पता तो ऐसी स्थिती में केवल और केवल अपनी जन्म तारीख से आप जान सकते हैं कि आपकी सिछा की स्थिती कैसी रहेगी आपके पढ़ाई की स्थिती कैसी आपका करियर कैसा और करियर में सफलता के लिए किस तरह के उपाए करनी चाहिए तो आज हम आपको बताएंगे आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपके करियर और आपकी पढ़ाई का पूरा हाल चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं लेकिन सबसे पहले जानते हैं सप्ताह का मंत्र क्या है इस सप्ता का मंत्र है ओम रूद्राय नमहा ओम रूद्राय नमहा बहुत बार ऐसा होता है कि परिवार में किसी परिजन का देहान्त हो जाता है या किसी मित्र का देहान्त हो जाता है और हम बहुत दुखी होते हैं उस दुख से उबर नहीं पाते अगर आपके जीवन में ऐसा हुआ है या आप उस दुख से गुजर रहे हैं तो आपके लिए ये मंत्र बहुत प्रभावशाली है मंत्र है ओम रूद्राय नमहा इस मंत्र का निरंतर अगर आप जब करेंगे तो किसी व्यक्ति के नर रहने पर जिस तरह का दुख पैदा होता है जीवन में उस दुख को समाप्त करना आसान होगा और जब भी आपके मन में दुख का भाव पैदा हो जब भी आपके मन में पीडा का भाव पैदा हो दो बार, चार बार, दस बार इस मंत्र को कहिएगा आपकी दुख, आपकी पीडा की स्थिती में सुधार होगा चलिए अपने विशे पराते हैं हम आपको आज बताने वाले हैं कि आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपकी सिक्षा कैसी होती है आपका करियर कैसा रहता है और साल 2023 में आपका करियर कैसा रहने वाला है सबसे पहले जानते हैं कि आपकी जन्म की तारीख का आपके करियर से क्या संबंध है देखिए आपकी जन्म की तारीख का संबंध किसी एक विशेश ग्रह से होता है जो basic number है, मूल अंक है, वो कुल मिलाके 1 से लेकर 9 तक है उसके बाद 10 या 10 के आगे के जो number है, वो मूल अंक नहीं है, वो compound number है तो मूल अंक 1 से लेकर 9 तक है, और हर अंक का संबंध एक विशेश ग्रह से है उस ग्रह से व्यक्ती का जीवन पूरी तरह से निर्धारित होता है अगर आपका number 1 है, तो आप सूरी से प्रभावित रहेंगे जीवन भर अगर आपका number 6 है, तो आप पूरी तरह से जीवन में शुक्र से प्रभावित रहेंगे तो जिस तरह का नंबर है आपकी जन्म की तारीख का उस तरह का ग्रह पूरी तरह से आपके जीवन को निर्धारित करेगा और उसी ग्रह से संबंद रखता हुआ करियर व्यक्ति आम तोर पर अपने जीवन में चुनता है जिस तरह के नंबर का जिस तरह के अंक का आपके उपर ज़्यादा प्रभाव होता है वैसे ही करियर की तरफ आप जाते हैं या वैसे ही करियर का चुनाव करते हैं अगर उसके विपरीत दिशाओं में करियर होता है तो व्यक्ति के जीवन में बाधा आ जाती है यानि अगर आपका अंक कहता है कि आपको व्यापार करना चाहिए और आप नौकरी करने लगते हैं तो आपकी नौकरी में बाधाय आनी शुरू हो जाती है यानि जिस तरह के करियर का इशारा होता है उस तरह के करियर की तरफ जाना चाहिए अलग-अलग वर्षों का और अलग-अलग महीनों का भी अंक होता है जैसे मान लिया 2023 का अंक है 7 और 2023 में अपरेल का अंक है 4 तो 2023 में अपरेल का जो अंक है वो हो जाएगा 2 क्योंकि वो हो जाएगा 11 तो अलग-अलग वर्षों और अलग-अलग महीनों के अंक होते हैं और इन अंकों का प्रभाव आपके जीवन पर जरूर पड़ता है यानि अगर हम बहुत गहराई से समझना चाहें तो केवल आपकी जनम की तारीक से जान सकते हैं कि किस साल में आपका करियर कैसा रहेगा और किस साल के किस महीने में आपको सफलता मिलेगी और किस साल के किस महीने में आपके लिए मुश्किलें पैदा होंगी तो अगर आपको अपने जनम का साल नहीं पता है जनम का समय नहीं पता है कोई बात नहीं केवल जन्म की तारीख के आधार पर भी आप बहुत कुछ जान सकते हैं और बहुत कुछ पा सकते हैं बात करते हैं नंबर एक की वन नंबर की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की एक तारीख है 10 तारीख है 19 तारीख है या 28 तारीख है तो इसको जोड़ करके देखिए इसका नंबर आता है एक यानि ये एक नंबर वाले लोग हैं और एक नंबर वालों का संबंद होता है सूर्य के साथ यानि जिनकी भी जन तारीख का जोड तोटल एक आता है उनका संबंद होता है सूर्य से इनकी सिक्षा में सामान निरूप से बाधाएं आती ही है आम तोर पर आप देखेंगे कि एक अंकवालों की शुरुआती सिक्षा बहुत अच्छी होती है जो मिडल एज की सिक्षा है, जो मध्ध की सिक्षा है आम तोर पे 15-16 साल से लेके 28-30 साल तक वहाँ पर थोड़ी प्राब्लम होती है, उसके बाद ठीक हो जाता है यानि मध्य में सिक्षा प्राप्ट करने में इनको दिक्कत होती है अगर आपका नंबर एक है तो आपके लिए साशन का छेत्र, प्रसाशन का छेत्र, चिक्षा का छेत्र और राजनीती का छेत्र आपको फाइदा पहुँचा सकता है इन छेत्रों में सफलता पाने की संभावना आपके लिए जादा होती है अगर आपका अंक एक है तो आप किसी भी छेतर में रहिए आप स्विध्यालेक या ध्यापक बन जाएं या चतुर्त श्रेडी के कर्मचारी बन जाएं जिस भी छेतर में रहेंगे उस छेतर का नेत्रित्व करेंगे leading capacity नित्रित्व करना एक अंकवालों के पास जरूर होता है इसलिए अगर ये छोटी जगां पे भी रहेंगे तो वहाँ पे भी चीजों को control करेंगे नित्रित्व करेंगे इसकी संभावना रहती है जीवन के आरंब से ही इनके career की शुरुवात हो जाती है यानि आम तोर पे एक अंकवालों का career उम्र के 18-20 साल से ही शुरू हो जाता है career इनका थोड़ा जल्दी शुरू होता है अब career को बेहतर बनाना चाहते हैं आपका जो भी career हो अगर अंक एक है आपका और आप चाहते हैं कि आपका career अच्छा हो तो आपको भगवान सूर्य की उपासना करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल भगवान सूर्य को समर्पित करें सूर्य देव के मंतर का जब करें या आदित्य हृदय इस्तोत्र का पाठ करें रोज सवेरे ऐसा करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा यानि आप अगर करियर में किसी भी तरह की मुश्किल से परेशान है और आपका अंक एक है तो सूर्य देव की उपासना करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में अगर हम देखें तो आपके करियर में थोड़ा सा उतार चढ़ाव दिख रहा है इसलिए साल 2023 में सूर्य की निरंतर पूजा करने से आपको लाब अवश्य होगा अगर आपके जन्म की तारीख है महीने की दो तारीख ग्यारा तारीख बीस तारीख या उनतिस तारीख तो इसका मतलब ये है कि आपका जो बेसिक नंबर है आपका जो मुख्य नंबर है वो है दो और अगर आपका मुख्य नंबर दो नंबर है तो आपके करियर से इसका क्या संबंद है देखिए दो नंबर वालों का संबंद होता है पूरी तरह से चंद्रमा के साथ आपका जो मुख्य प्लैनेट है वो ग्रह है चंद्रमा और ये काफी परिश्रम से अपनी सिख्षा पूरी करते हैं आम तोर पे दो अंकवालों की सिख्षा अच्छी होती है लेकिन बीच में एक बार जटका जरूर लगता है तो ये बहुत परिश्रम करते हैं तब जाकरके इनकी सिख्षा पूरी होती है ऐसा देखा गया है मेहनत के बाद ही सिख्षा इनकी पूरी हो पाती है अगर हम इनके खेत्र की बात करें तो दो अंकवालों के लिए कला का खेत्र, फिल्म का खेत्र, चेकित्सा का खेत्र, नेवी का खेत्र, सिख्षा का खेत्र और खान-पान का जो खेत्र है खान-पान का जो फील्ड है वो इन्हें सूट करता है ये बड़े अच्छे मेनेजर होते हैं अगर हम करियर में इनके गुण देखें कि करियर में इनके गुण क्या है करियर में इनकी ताकत क्या है तो अंक दो वाले बड़े अच्छे मेनेजर होते हैं और कठिनाईयों को सरलता से सुलजा लेते हैं दो अंकवाले अगर किसी भी जगह काम कर रहे हैं नौकरी कर रहे हैं या अपना स्वतंत्र काम कर रहे हैं आप इनसे बात करके देखिए तो आप देखेंगे कि आपकी समस्याएं सुलज गई हैं क्योंकि ये कठिन से कठिन समस्या को सुलजा लेते हैं और कठिन से कठिन इस्थिती को पार कर जाते हैं अपनी मेहनत की वज़ा से और अपनी बुद्धी की वज़ा से आम तोर पर करियर की शुरुआत में इनको विलंब होता है थोड़े समय तक शुरू में लगबग 23-24 साल की उमर तक करियर शुरू करते हैं फिर ब्रेक होता है और फिर 28-30 के बाद जो करियर होता है वही करियर इनका लंबे समय तक चलता है तो आम तोर पर करियर की शुरुआत में इनके लिए विलंब की संभावना बनती है अगर आपका नंबर 2 है और आप चाहते हैं कि आप करियर में सफलता पा सके करियर में आपको सफलता मिले तो इसके लिए भगवान शिव की उपासना आपको करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल भगवान शिव को समर्पित करें और रोज सुबह शाम दोनों समय एक सो आठ बार नमः शिवाय का जब करें अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें तो निश्चित रूप से करियर की जो भी बाधाएं आपके जीवन में हैं वो बाधाएं आपकी दूर हो जाएंगी साल 2023 में आपको अपने करियर में बड़े बदलाव करने पड़ सकते हैं इस साल में आप अपने करियर में बड़े बदलाव जरूर करेंगे और अगर ये बड़ा बदलाव होता है इस साल में आपके करियर में तो ये बड़ा बदलाव आपके लिए फाइदेमंद बना रहेगा बात करते हैं नंबर 3 की यानि अंक 3 की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की 3 तारीख है 12 तारीख है 21 तारीख है या 30 तारीख है 3, 12, 21 या 30 तारीख को अगर आपका जन्म हुआ है तो आपका जो मुख्य अंक है वो अंक है 3, 3 आपके अंक का सीधा संबंद होता है ब्रिहस्पती के साथ जुपिटर के साथ और 3 अंक वालों को सामान्यतह अंक जोतिश में बुद्धिमान और ज्यानवान माना जाता है इसलिए अंक तीन वालों के सिक्षा की स्थिती और बुद्धी की स्थिती हमेशा अच्छी रहती है इनको सिक्षा के खेत्र में धर्म में कानून में मीडिया में और सलाह कारिता में कंसल्टेंसी काउंसिलिंग के खेत्र में लाब होता है तीन अंको वाले ज़्यादा तर सामान नहीं बेचते अपनी स्किल बेचते हैं अपना दिमाग बेचते हैं अपनी सलाह बेचते हैं बहुत अच्छे अच्छे बड़े वकील या बहुत अच्छे अच्छे बड़े सलाहकार आपको तीन अंको वाले दिखाई देंगे ये अपनी स्किल से पैसा कमाते हैं, अपनी वानी से पैसा कमाते हैं, सामान बेचकर पैसा नहीं कमाते हैं अब करियर की अगर बात करें तो करियर की शुरुआत में लगभग उम्र के 28-30 साल तक इनको बहुत संघर्ष करना पड़ता है उम्र के 30 साल तक इनका संघर्ष जादा रहता है, और आम तोर पर 20 वर्ष के बाद इनका करियर जादा बेहतर शुरू होता है, ऐसा देखा गया है उम्र के जब 30 वर्ष इनके पूरे हो जाते हैं, तब इनके करियर में सफलता की संभावनाएं जादा बनती हैं अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं, और आपका अंक तीन है, तो आप भगवान विश्नु की श्री हरी की उपासना करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और तीन अंक वालों को मैं बता दूँ कि आप रोज सवेरे विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें, या रोज सवेरे 108 बार एक मंत्र पढ़ें, ओम नमो नारायडाय इस मंत्र का नित्य प्राता जब करें, या विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें, आपका करियर अच्छा रहेगा साल 2023 में आपका करियर भी बदलेगा और जिस थान पर नौकरी करते हैं जिस एरिया में नौकरी करते हैं वो एरिया भी वो स्थान भी आपका बदल जाएगा अब हो सकता है आप दिल्ली में नौकरी करते हूं आप गुरगाओं चले जाएं आप दिल्ली में नौकरी करते हूं बेंगलोर हैजराबाद चले जाएं यानि साल 2023 में करियर में बदलाव करेंगे और करियर में बदलाव के अलावा आपके स्थान में भी बड़े परिवर्तन होंगे ये संभावना दिखती है अगर आपकी जन्म की तारीख महिने की चार तारीख है तेरा तारीख है बाइस तारीख है या 31 तारीख है तो आपका जो मुख्य नंबर है आपका जो बेसिक अंक है वो है चार चार नंबर को अंक जोतिश में सरवाधिक रहस्यमई अंक माना जाता है ओकल्ट पावर के साथ इनको हम सब मानते हैं इस अंक का जो स्वामी है वो है राहू इसलिए चार अंक वालों का संबंध होता है राहू के साथ आम तोर पर सिक्षा में उतार चड़ाओ बना रहता है सिक्षा लगातार स्मूथली नहीं चलती हां रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं और उसमें भी बाधाएं बहुत आती हैं कभी कभी घर की जिम्मेदारियों की वज़ा से भी इनके लिए पढ़ाई कर पाना थोड़ा कठिन हो जाता है ये पढ़ते कुछ और हैं करते कुछ और हैं पढ़ाई करी इंजीनियरिंग की और काम कर रहे हैं रिस्टोरेंट का पढ़ाई करी होटल मैनेजमेंट की और नौकरी कर रहे हैं टीचिंग की पढ़ते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, अक्सर इनका करियर अचानक से जीवन में सामने आता है और अचानक से उस करियर को एडॉप्ट कर लेते हैं अब चार अंकवालों के लिए कम्प्यूटर, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोनिक्स, जोतिश और मार्केटिंग के खेत्र उत्तम होते हैं जिन छेत्रों में टेक्नलोजी हो जिन छेत्रों में रहस्य हो या जिन छेत्रों में चीजों की गहराई तक जाना होता हो ऐसे छेत्र इनको ज़्यादा सूट करते हैं सामान्यतह कम आयू से करियर शुरू हो जाता है इनका आम तोर पे चार अंको वालों का करियर उम्र के 22-23 साल के आसपास से शुरू होता है और वहाँ से ये पैसा कमाना शुरू कर देते हैं अगर आपका अंक चार है तो चार अंके बारे में तो ये जान लीजिए कि चार अंको वालों का जीवन कभी सीधा नहीं चलता वो हमेशा उतार चड़ाओं के साती चलता है चाहे वो करियर हो चाहे वो विवा हो चाहे वो उनकी जिन्दगी हो तो अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं और आपका नंबर चार है तो भगवान शिव की उपासना आपके लिए लाबकारी रहेगी जितना संभव हो रोज सुबा शिव जी को जल चड़ाएं और सुबा के समय रोज 108 बार नमः शिवाय का जब करें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में अगर कोई बड़ा निर्ड़े लेने जा रहे हैं कि मैं अब नौकरी छोड़कर व्यवसाय करूंगा या मैं ये व्यवसाय बंद करके कोई और काम करूंगा कोई बहुत बड़ा निर्ड़े अगर साल 2023 में आप लेने जा रहे हैं तो उसको लेकर के सावधान रहिएगा बहुत सोच विचार करके निल्रे लीजिएगा वही आपके लिए बेहतर होगा अब बात करते हैं नमबर पांच की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की पांच तारीख है 14 तारीख है या 23 तारीख है तो आपका जो मुख्य अंक है वो है पांच 5 पांच अंक का जो स्वामी है उसे कहते हैं बुद्ध यानि मरकरी पांच अंक वालों का जो स्वामी होता है पांच अंक पर जिस ग्रह का प्रभाव होता है वो ग्रह होता है बुद्ध आम तोर पर इनकी सिक्षा मध्यम रहती है इनकी सिक्षा एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई ठीक तरीके से कर लेते हैं लेकिन नॉर्मल स्टुडेंट होते हैं एवरेज विद्यारती होते हैं पाँच अंक वाले पैसे को जानने में और पैसे को समझने में बड़े मास्टर होते हैं कितना पैसा कहां से लाना है और कितना पैसा कहां पर खर्च होगा इसको लेकर के बहुत अलर्ट रहते हैं तो पाँच अंक वालों के लिए बैंक का छेत्र, फाइनेंस का छेत्र, मार्केटिंग का छेत्र और Commerce का खेत्र इनके लिए उत्तम होता है जहां पर पैसे रुपए का लेन देन होता हो पहले नमबर पे या दूसरे नमबर पे जहां पर चीजों को मैनेज किया जाता हो जहां पर चीजों का मैनेजमेंट देखा जाता हो ऐसे छेत्र इनके लिए बहुत उत्तम होंगे और पांच अंक वाले भी दो अंक के जैसे बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं तो हर तरह की स्थिती को अच्छी तरह से मैनेज कर सकते हैं अच्छी तरह से मैनेज कर लेते हैं इनका करियर शुरुआत में कुछ और होता है शुरुआत करते हैं किसी छोटी नौकरी से किसी छोटे कारोबार से और बाद में अपना करियर बदल करके ये अच्छी जगह पे जाते हैं आम तोर पे उम्र के 24-25 साल से इनका करियर शुरू होता है और उसके बाद इनके सफलता की संभावनाएं जादा हो जाती है पांच अंक वाले पढ़ाई में सामान ने होते हैं लेकिन करियर के मामले में बड़े मजबूत होते हैं अगर आपका नंबर पांच है अंक पांच है तो करियर में सफलता के लिए भगवान गणेश की उपासना करें बहुत अच्छा होगा रोज सुबह भगवान गणेश को दूरुवा अरपित करें गणपती अथर्व शीर्स का पाठ करें या ओम गण गणपते ये नमह इस मंतर का जब करें आपके लिए बहुत शुबहोगा साल 2023 में ये एक साथ अलग अलग बहुत सारे काम करने का प्रयास करेंगे और वो इनके लिए बहतर होगा छोटे छोटे बहुत सारे काम ये कर सकते हैं इसकी संभावना इनके लिए बनती है अंक 6 की बात करते हैं अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की 6 तारीख है 15 तारीख है या 24 तारीख है तो आपका मुख्य अंक है 6 6 अंक का जो स्वामी है वो है शुक्र यानि वेनस छे अंग का संबंध होता है शुक्र के साथ सिक्षा के मामले में ये काफी परिवर्तन करते हैं शुरुवात में डॉक्टर बनना चाते हैं डॉक्टरी में सेलेक्षन नहीं होता टीचिंग में आ जाते हैं या शुरुवात से civil service की तैयारी करना चाते हैं, वहाँ selection नहीं होता, किसी और छेतर में चले जाते हैं, यानि target कुछ और होता है, परिडाम कुछ और होते हैं, सिक्षा के मामले में बार बार परिवर्तन करते हैं, और तब जाकर एक छेतर में रास्ता बना पाते हैं, और आम तो और पे इनका रास्ता बनता है, उम्र के 28-30 साल के आसपास, या इनके विवाह के बाद, अगर आपका नंबर 6 नंबर है, तो आपके लिए फिल्म, मीडिया, चिकित्सा, रसायन यानि केमिकल, आभूशन, सौंदर्य और सिक्षा का छेतर उत्तम रहेगा, इनसे संबंद छेत्रों में अगर आप कोशिश करें, तो लाब होने की संभावना जरूर बनेगी, खास तोर से अगर छे अंक वाले मीडिया में, फिल्म में, क्रियेटिविटी के सेक्टर में, लिखने में, म्यूजिक में अगर जाएं, तो सफलता इनको जल्दी और ज़्यादा मिल पात लेकिन ये सफल होते हैं जादा तर उम्र के 30 वर्ष के बाद, अगर आप अपने करियर में सफलता पाना चाहते हैं, और आपका नंबर है 6, आपका अंक है 6, तो मा लक्षमी की उपासना करना आपके लिए फाइदे मंद होगा, रोज लक्षमी जी के सामने दीपक जला करके उनसे प्रातना करें, आपको लाब होगा, और याद रखिये लक्षमी जी की पूजा अकेले नहीं की जाती, तो अगर आप लक्षमी जी की पूजा करेंगे, तो साथ में भगवान गडेश की या भगवान विश्नु की पूजा भी जरूर करियेगा, वो आपके लिए पूरी होगा, साल 2023 में पक्के तौर पर आपके करियर में परिवर्तन होगा, प्रमोशन, एप्रेजल, इंक्रिमेंट होने की संभावना है, और इस साल में आप स्थान बदल करके किसी नई जगां पर जा करके रहने का, किसी नई जगां पर जा करके काम करने का विचार कर सक अगर आपकी जर्म की तारीख किसी भी महीने की साथ तारीख है 16 तारीख है या 25 तारीख है तो आपका जो बेसिक नंबर है आपका जो मुख्य नंबर है वो है साथ और साथ का संबंद होता है केतू के साथ सामान्यतह साथ अंकवाले पढ़ाई में बड़े ब्रिलियंट नहीं होते academics जो है पढ़ाई का जो मामला है वो इनके लिए साधारन होता है मध्यम रहता है लेकिन ये intelligent बहुत होते हैं बुद्धिमान बहुत होते हैं creative बहुत होते हैं degree और पढ़ाई साधारन होती है लेकिन बुद्धिमान बहुत और creative बहुत होते हैं किस पुरानी चीज को नए तोर से कैसा कर देना है या नए नए आइडियाज आना नए नए सोच विचार आना या चीजों को अच्छी तरह से present करना ये साथ अंकवाले जानते हैं आपके लिए engineering का छेत्र, तकनीक, management, creativity, philosophy यानि दर्शन या यात्राओं का छेत्र अच्छा होता है साथ अंकवाले लिखते बहुत अच्छा हैं अगर इनको थोड़ा guide किया जाए तो बड़ी अच्छी किताबें, बड़ी अच्छी script, बहुत अच्छी story ये सब लिख सकते हैं और बड़े अच्छे philosopher भी होते हैं, अगर इनका interest दर्शन शास्त्र में चला गया, philosophy में चला गया, गीता का अध्यन करने लगे तो आप समझेए कि इनका जीवन बदल जाता है, लेकिन इनकी मुश्किल ये है कि एक जगा पर टिक करके नई रह पाते बहुत जल्दी इनको बोरियत होने लगती है कि पांच साल से ही जगा नौकरी कर रहा है, नौकरी बदल लो तो साथ अंक वाले intelligent होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, और सही दिशा मिले तो तरक्की भी काफी करते हैं करियर में इनके आप देखेंगे साथ अंकवालों के कि हर 4-5 साल में इनके या इनके जीवन साथी के करियर में उतार चड़ाव जरूर आता है, ऐसा इंटरवल के साथ फिक्स होता है, आता जाता रहता है, ऐसा देखा गया है एक समय के बाद अपना काम करना पसंद करते हैं, बहुत समय तक नौकरी करने में विश्वास नहीं रखते, कुछ समय तक लगभग उम्र के 34-35 साल तक आप इनको देखेंगे, कि ये नौकरी करेंगे या किसी के अंडर में काम करेंगे, 34-35 साल के बाद ये अपना काम करना पसंद करते हैं और अपना काम बढ़िया तरीके से आगे बढ़ा पाते हैं अगर आप करियर में सफलता चाहते हैं तो आपको भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए जितना आप शिव जी की पूजा करेंगे उतना ही जादा आपके लिए बेहतर होगा रोज, सुबह, शाम, नमह, शिवाय का जब करिये जब भी मौका मिले किसी भी जगा जा रहे हैं वहां शिव जी के दर्शन करते रहिए क्योंकि आप यात्राएं बहुत करते हैं तो हर स्थान पर जो पवित्र शिव मंदिर है उसमें दर्शन करते रहिए साल 2023 में आपको करियर में हर तरह की सफलता मिल सकती है साल 2023 आपका ही साल है तो करियर में आपको आउट औफ तर्न बिना किसी प्रियास के सफलता मिलेगी ये संभावना देखती है बात करते हैं अंक आठ की अगर आपका जन्म दिन किसी भी महीने की आठ तारीख को हुआ है सत्रा तारीख को हुआ है या छबीस तारीख को हुआ है तो आपका मुख्य अंक है आठ और आठ के स्वामी होते हैं शनी यानि आपके जन्म की तारीख का संबंद है शनी के साथ आठ अंक वालों की सिक्षा अच्छी होती है और बहुत सारी पढ़ाई बहुत लंबे समय तक ये करते ही रहते हैं लेकिन रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं ग्रेजुएशन कर लिया, छे मेहने नौकरी की फिर कोई डिपलोमा कर लिया फिर एक सारी नौकरी की फिर कोई और कोर्स कर लिया तो सिक्षा की स्थिती अच्छी रहती है लेकिन रुक रुक कर और टूट टूट कर सिक्षा इनकी हो पाती है अकसर देर होती है पढ़ाई में लेकिन जो मनचाही सिक्षा ये चाहते हैं जिस तरह की पढ़ाई करना ये चाहते हैं, वो पढ़ाई ये निश्चित रूप से कर ले जाते हैं, वो पढ़ाई इनकी निश्चित रूप से पूरी हो जाती है आठ अंक वालों के लिए फैक्टरी का काम, इंड़स्ट्री, लोहा, कोईला, सिक्षा और कानून के छेत्र आपके लिए उत्तम होते हैं अब आठ का अंक, शनी का अंक होता है, तो आठ अंक वालों के साथ एक बात समझिए कि ये कोई भी नोकरी करते हैं, इनको मेहनत थोड़ी जादा करनी पड़ती है दूसरों का काम भी अपने सर पे ले लेते हैं दूसरों की जिम्मेदारियां भी ले लेते हैं इसलिए आप जादा तर देखेंगे आठ अंकवालों को कि वो दो घंटा ओफिस में जादा बिताते हैं क्योंकि वो मेहनत जादा करने के आदी होते हैं दूसरा ये है कि आठ अंक के साथ एक बात बड़ी प्रॉमिनेंट होती है कि आठ अंक वाले उम्र के 40 साल से लेके 60 साल तक जीवन में ज़्यादा सफलता पाते हैं इस उम्र में सफलता की संभावनाएं सर्वोत्तम होती है और आठ अंक वाले अपने जन्म स्थान से अपने नेटिव प्लेस से जितना दूर जाएं करियर उनके लिए उतना ही अच्छा होता है गैसा पहले बताया कि करियर की शुरुवात इनकी जल्दी होती है 22 साल की उम्र में आम तोर पे करियर शुरू होता है लेकिन करियर में सफलता पहली मिलती है 30 साल की उम्र में और दूसरी सफलता मिलती है 49-40 साल के बाद अब अगर आपका नंबर आठ है आप आठ के अंक से प्रभावित हैं तो करियर में सफलता के लिए आपको शनी देव की उपासना करनी चाहिए रोज शाम को 108 बार अगर आप शनी मंतर का जब करें ओम शंग शने शराय नमहा ओम शंग शने शराय नमहा इस मंतर का रोज शाम को 108 बार जब करें आपके लिए बहुत अच्छा होगा ऐसा लग रहा है कि साल 2023 में आप अपने पुराने करियर को छोड़ करके पुराने करियर को त्याक करके नए करियर की शुरुआत कर पाएंगे बात करते हैं अंतिम मूल अंक की जो है नो नमबर अगर आपकी जन्म की तारीक किसी भी महीने की नो तारीक है 18 तारीक है या 27 तारीक है तो आपके उपर जिस ग्रह का प्रभाव है वो ग्रह है मंगल आपकी जन्म की तारीक का संबंध है मंगल के साथ और नो अंक वालों की सिक्षा की स्थिती मध्यम रहती है एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई इनकी आम तोर पर कुछ अलग तरह की सिक्षा ग्रहन करते हैं जैसे कला के छेतर में चले गए परिवार में सब इंजीनियर हैं अपने आल्ट के फिल्ड में चले गए या परिवार में सारे लोग प्रसाशनिक सेवा में हैं अपने टीचिंग में चले गए कुछ अलग तरह की कुछ हट करके सिक्षा ग्रहन करते हैं ऐसा देखा गया है नौ अंक बड़ा उर्जावान अंक है बड़ी ताकत होती है नौ अंक के पास मंगल की अपूर्व शक्ती होती है इसी लिए नौ अंक वाले अगर सेना में जाएं पुलिस में जाएं प्रसाशन में जाएं फैक्टरी का जमीन का काम करें या ऐसा काम करें जहां पर मेहनत जादा करनी पड़ती हो तो वो छेतर इनके लिए बहुत बढ़िया रहता है नौ अंक वालों को एक बात समझनी चाहिए कि आप कोशिश करिए कि आप ऐसे छेतर में जाएं जहां पर आपका वर्चस्व कायम रहे क्योंकि नौ अंक वाले किसी के अंडर में नहीं रहेंगे और अगर रहेंगे तो अपने बॉस के उपर सवार हो जाएंगे ये कहीं भी रहें लोगों को अपनी बात मनवा लेते हैं इनके अंदर वो ताकत है वो खूबी है कि जो काम कोई नहीं करवा सकता दस लोगों से वो काम नौ अंक वाले समझा के बुझा के दबाव बना करके वो काम करवा लेते हैं करियर की शुरुवात इनकी काफी कम उम्र से हो जाती है 23 साल की उम्र में इनका करियर या 24 साल की उम्र में इनका करियर शुरू हो जाता है तो 9 अंक वाले बड़े उर्जावान हैं लेकिन 9 अंक वालों की करियर की एक बड़ी मुश्किलिये है कि ये किसी के अंडर में रहना पसंद नहीं करते और इसी वज़ा से इनके नौकरी में इगो क्लैश या बाधाएं आती रहती है अगर आपका अंक नौ का अंक है तो आप अपने करियर में सफलता के लिए हनुमान जी की उपासना करिए और हम सब जानते हैं कि हनुमान जी की पूजा तो घर घर में बच्पन से हम करते आ रहे हैं हनुमान चालिसा सुबा शाम एक एक बार पढ़िए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में कोई रिस्क मत लीजिएगा अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि मैं नौकरी बदलूंगा या नौकरी छोड़ करके मैं व्यापार में जाऊंगा ऐसा कोई भी गलत निर्ड़े मत लीजिएगा वरना आप मुश्किल में आएंगे जैसा आपका करियर चल रहा है वो बिलकुल ठीक है उसको उसी तरह से चलने दे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अब अलग-अलग अंकों के माध्यम से आपने समझ लिया कि आपका करियर कैसा हो सकता है करियर के बारे में कुछ अंकों के टिप्स आपको देते हैं कुछ नंबर के टिप्स आपको देते हैं जिन नंबरों का प्रियोग करके आप अपने करियर को बहुत अच्छा बना सकते हैं देखिए अगर आपको नौकरी में या करियर में पैसे की दिक्कत आ रही हो या पैसे की समस्या आ रही हो तो एक सफेद कागस पर वाइट पेपर पर गुलाबी रंग से 6 यानि 6 लिख करके अपने पास रखना शुरू कर दिजिए और इस 6 नंबर को हर साल में बदलते रहिएगा बढ़िया रहेगा अगर आप अपनी नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हो और नौकरी में परिवर्तन ना हो पा रहा हो तो आप एक नीले कागस पर या सफेद कागस पर ही सही ब्लैक पिन से या ब्लैक नंबर से 8 लिखिए 8 और इसको अपने पास रखना शुरू करिए आप नौकरी में बदलाव भी कर पाएंगे और अगर नौकरी नहीं मिल पा रही है तो आठ के अंक के प्रियोग से आपको नौकरी मिल जाएगी तीसरा नंबर है अगर आप प्रमोशन चाहते हों आप चाहते हों कि आपको उच्च पत की प्राप्ती हो तो आप एक सफेद कागस पर लाल रंग से लिखिए और इस नंबर को अपने पास रखिए साल भर के लिए ये आपको करियर में उच्च पत देने में करियर में सफलता दिलाने में आपकी सहायता करेगा और सबसे कीमती नंबर अंक जोतिश का है नंबर 24 24 जीवन में अगर करियर से संबंदित या वैसे भी अगर कोई मुश्किल है आप एक सफेद कागस पर या गुलाबी कागस पर 24 लिख करके रखें और सफेद कागस पर अगर 24 लिख करके रखें तो जादा बहतर होगा 24 का नंबर बहुत मैजिकल नंबर है वो जीवन के संघर्ष को घटा देता है और जीवन में सफलता की मात्रा बढ़ा देता है तो अगर आप वाइट पेपर पर पिंक कलर से 24 लिख करके रखते हैं आपने पास तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव आपके पैसे के मामले में आपके करियर के मामले में और आपके सफलताओं के मामले में शुब तरीके से जरूर पड़ेगा आज हम बात करेंगे आपके करियर के नंबर गेम की आपके करियर की और आपके अंक की बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जनम की तारीख तो पता होती है लेकिन साल में कन्फ्यूज होते हैं कि मैं किस साल में पैदा हुआ 65 में हुआ, 66 में हुआ, ये confirm नहीं है हाँ जनम की तारीख मुझे पता है और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जन्म की तारीख तो पता है लेकिन जन्म का समय नहीं पता, स्थान नहीं पता तो ऐसी स्थिती में केवल और केवल अपनी जन्म तारीख से आप जान सकते हैं कि आपकी सिछा की स्थिती कैसी रहेगी आपके पढ़ाई की स्थिती कैसी आपका करियर कैसा और करियर में सफलता के लिए किस तरह के उपाय करनी चाहिए तो आज हम आपको बताएंगे आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपके करियर और आपकी पढ़ाई का पूरा हाल चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं लेकिन सबसे पहले जानते हैं सप्ताह का मंत्र क्या है इस सप्ता का मंत्र है ओम रूद्राय नमहा ओम रूद्राय नमहा बहुत बार ऐसा होता है कि परिवार में किसी परिजन का देहान्त हो जाता है या किसी मित्र का देहान्त हो जाता है और हम बहुत दुखी होते हैं उस दुख से उबर नहीं पाते अगर आपके जीवन में ऐसा हुआ है या आप उस दुख से गुजर रहे हैं तो आपके लिए ये मंत्र बहुत प्रभावशाली है मंत्र है ओम रूद्राय नमहा इस मंत्र का निरंतर अगर आप जब करेंगे तो किसी व्यक्ति के नर रहने पर जिस तरह का दुख पैदा होता है जीवन में उस दुख को समाप्त करना आसान होगा और जब भी आपके मन में दुख का भाव पैदा हो जब भी आपके मन में पीडा का भाव पैदा हो दो बार चार बार दस बार इस मंतर को कहिएगा आपकी दुख आपकी पीडा की स्थिति में सुधार होगा चलिए अपने विशे पराते हैं हम आपको आज बताने वाले हैं कि आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपकी सिक्षा कैसी होती है आपका करियर कैसा रहता है और साल 2023 में आपका करियर कैसा रहने वाला है सबसे पहले जानते हैं कि आपकी जन्म की तारीख का आपके करियर से क्या संबंध है देखिए आपकी जन्म की तारीख का संबंध किसी एक विशेश ग्रह से होता है जो basic number है, मूल अंक हैं, वो कुल मिलाके 1 से लेकर 9 तक हैं उसके बाद 10 या 10 के आगे के जो number हैं, वो मूल अंक नहीं हैं, वो compound number हैं तो मूल अंक 1 से लेकर 9 तक हैं और हर अंक का संबंध एक विशेश ग्रह से है उस ग्रह से व्यक्ती का जीवन पूरी तरह से निर्धारित होता है अगर आपका number 1 है, तो आप सूरी से प्रभावित रहेंगे जीवन भर अगर आपका number 6 है, तो आप पूरी तरह से जीवन में शुक्र से प्रभावित रहेंगे तो जिस तरह का नंबर है आपकी जन्म की तारीख का उस तरह का ग्रह पूरी तरह से आपके जीवन को निर्धारित करेगा और उसी ग्रह से संबंद रखता हुआ करियर व्यक्ति आम तोर पर अपने जीवन में चुनता है जिस तरह के नंबर का जिस तरह के अंक का आपके उपर जादा प्रभाव होता है वैसे ही करियर की तरफ आप जाते हैं या वैसे ही करियर का चुनाव करते हैं अगर उसके विपरीत दिशाओं में करियर होता है तो व्यक्ति के जीवन में बाधा आ जाती है यानि अगर आपका अंक कहता है कि आपको व्यापार करना चाहिए और आप नौकरी करने लगते हैं तो आपकी नौकरी में बाधाय आनी शुरू हो जाती है यानि जिस तरह के करियर का इशारा होता है उस तरह के करियर की तरफ जाना चाहिए अलग-अलग वर्षों का और अलग-अलग महीनों का भी अंक होता है जैसे मान लिया 2023 का अंक है 7 और 2023 में अपरेल का अंक है 4 तो 2023 में अपरेल का जो अंक है वो हो जाएगा 2 क्योंकि वो हो जाएगा 11 तो अलग-अलग वर्षों और अलग-अलग महीनों के अंक होते हैं और इन अंकों का प्रभाव आपके जीवन पर जरूर पड़ता है यानि अगर हम बहुत गहराई से समझना चाहें तो केवल आपकी जनम की तारीक से जान सकते हैं कि किस साल में आपका करियर कैसा रहेगा और किस साल के किस महीने में आपको सफलता मिलेगी और किस साल के किस महीने में आपके लिए मुश्किलें पैदा होंगी तो अगर आपको अपने जनम का साल नहीं पता है जनम का समय नहीं पता है कोई बात नहीं केवल जन्म की तारीख के आधार पर भी आप बहुत कुछ जान सकते हैं और बहुत कुछ पा सकते हैं बात करते हैं नंबर एक की, वन नंबर की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की एक तारीख है 10 तारीख है 19 तारीख है या 28 तारीख है तो इसको जोड़ करके देखिए इसका नमबर आता है एक यानि ये एक नमबर वाले लोग है और एक नमबर वालों का संबंद होता है सूर्य के साथ यानि जिनकी भी जन तारीख का जोड तोटल एक आता है उनका संबंध होता है सूर्य से इनकी सिक्षा में सामान निरूप से बाधाएं आती ही हैं आम तौर पर आप देखेंगे कि एक अंकवालों की शुरुवाती सिक्षा बहुत अच्छी होती है जो मिडल एज की सिक्षा है जो मद्ध की सिक्षा है आम तौर पे 15-16 साल से लेके 28-30 साल तक वहाँ पर थोड़ी प्राबलम होती है उसके बाद ठीक हो जाता है यानि मद्ध में सिक्षा प्राप्ट करने में इनको दिक्कत होती है अगर आपका नंबर एक है तो आपके लिए साशन का छेत्र प्रसाशन का छेत्र चिक्षा का छेत्र और राजनीती का छेत्र आपको फाइदा पहुँचा सकता है इन छेत्रों में सफलता पाने की संभावना आपके लिए जादा होती है अगर आपका अंक एक है तो आप किसी भी छेत्र में रहिए आप स्विद्याले के अध्यापक बन जाएं या चतुर्त श्रेडी के करमचारी बन जाएं जिस भी छेतर में रहेंगे उस छेतर का नित्रित्व करेंगे लीडिंग केपैसिटी नित्रित्व करना एक अंकवालों के पास जरूर होता है इसलिए अगर ये छोटी जगां पे भी रहेंगे तो वहाँ पे भी चीजों को कंट्रोल करेंगे, नित्रित्व करेंगे, इसकी संभावना रहती है जीवन के आरंब से ही इनके करियर की शुरुआत हो जाती है यानि आम तोर पे एक अंक वालों का करियर उम्र के 18-20 साल से ही शुरू हो जाता है करियर इनका थोड़ा जल्दी सुरू होता है अब करियर को बेहतर बनाना चाहते हैं आपका जो भी करियर हो अगर अंक एक है आपका और आप चाहते हैं कि आपका करियर अच्छा हो तो आपको भगवान सूर्य की उपासना करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल्द भगवान सूर्य को समर्पित करें सूर्य देव के मंत्र का जब करें या आदित्य हृदय इस्तोत्र का पाठ करें रोज सवेरे ऐसा करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा यानि आप अगर करियर में किसी भी तरह की मुश्किल से परेशान हैं और आपका अंक एक है तो सूर्य देव की उपासना करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल दो हजार तेईस में अगर हम देखें तो आपके करियर में थोड़ा सा उतार चड़ाव दिख रहा है इसलिए साल दो हजार तेईस में सूर्य की निरंतर पूजा करने से आपको लाब अवश्य होगा अगर आपके जन्म की तारीख है महीने की दो तारीख 11 तारीख 20 तारीख या 29 तारीख तो इसका मतलब यह है कि आपका जो बेसिक नंबर है आपका जो मुख्य नंबर है वो है दो और अगर आपका मुख्य नंबर दो नंबर है तो आपके करियर से इसका क्या संबंद है देखिए दो नंबर वालों का संबंद होता है पूरी तरह से चंद्रमा के साथ मून के साथ अगर आपका नंबर दो है तो आपका जो मुख्य ग्रह है आपका जो मुख्य प्लैनेट है वो ग्रह है चंद्रमा और ये काफी परिश्रम से अपनी सिक्षा पूरी करते हैं आम तोर पे दो अंकवालों की सिक्षा अच्छी होती है लेकिन बीच में एक बार जटका जरूर लगता है तो ये बहुत परिश्रम करते हैं तब जाकरके इनकी सिक्षा पूरी होती है ऐसा देखा गया है मेहनत के बाद ही सिक्षा इनकी पूरी हो पाती है अगर हम इनके खेत्र की बात करें तो दो अंक वालों के लिए कला का खेत्र, फिल्म का खेत्र, चेकिट्सा का खेत्र, नेवी का खेत्र, सिक्षा का खेत्र और खान पान का जो खेत्र है खान पान का जो फील्ड है वो इन्हें सूट करता है ये बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं अगर हम करियर में इनके गुण देखें कि करियर में इनके गुण क्या है करियर में इनकी ताकत क्या है तो अंक दो वाले बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं और कठिनाईयों को सरलता से सुलजा लेते हैं दो अंक वाले अगर किसी भी जगह काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं या अपना स्वतंत्र काम कर रहे हैं आप इंसे बात करके देखिए तो आप देखेंगे कि आपकी समस्याय सुलज गई हैं। क्योंकि ये कठिन से कठिन समस्या को सुलजा लेते हैं और कठिन से कठिन इस्थिती को पार कर जाते हैं अपनी मेहनत की वज़ा से और अपनी बुद्धी की वज़ा से आम तोर पर करियर की शुरुवात में इनको विलंब होता है थोड़े समय तक शुरू में लगबग 23-24 साल की उमर तक करियर शुरू करते हैं फिर ब्रेक होता है और फिर 28-30 के बाद जो करियर होता है वही करियर इनका लंबे समय तक चलता है तो आम तोर पर करियर की शुरुवात में इनके लिए विलंब की संभावना बनती है अगर आपका नंबर दो है और आप चाहते हैं कि आप करियर में सफलता पा सकें करियर में आपको सफलता मिले तो इसके लिए भग्मान शिव की उपासना आपको करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल भगवान शिव को समर्पित करें और रोज सुबह शाम दोनों समय 108 बार नमः शिवाय का जब करें अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें तो निश्चित रूप से करियर की जो भी बाधाएं आपके जीवन में हैं वो बाधाएं आपकी दूर हो जाएंगी साल 2023 में आपको अपने करियर में बड़े बदलाव करने पड़ सकते हैं इस साल में आप अपने करियर में बड़े बदलाव जरूर करेंगे और अगर ये बड़ा बदलाव होता है इस साल में आपके करियर में तो ये बड़ा बदलाव आपके लिए फाइदेमंद बना रहेगा बात करते हैं नंबर 3 की यानि अंक 3 की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की 3 तारीख है 12 तारीख है 21 तारीख है या 30 तारीख है तीन, बारह, इकिस या तीस तारीख को अगर आपका जन्म हुआ है तो आपका जो मुख्य अंक है वो अंक है तीन, थ्री आपके अंक का सीधा संबंद होता है ब्रिहस्पती के साथ जुपिटर के साथ और तीन अंक वालों को सामान्यतह अंक जोतिश में बुद्धिमान और ज्यानवान माना जाता है इसलिए अंक तीन वालों के सिक्षा की स्थिती और बुद्धी की स्थिती हमेशा अच्छी रहती है इनको सिक्षा के खेत्र में, धर्म में, कानून में, मीडिया में और सलाहकारिता में कंसल्टेंसी काउंसिलिंग के छेतर में लाब होता है तीन अंक वाले ज़्यादा तर सामान नहीं बेचते अपनी स्किल बेचते हैं, अपना दिमाग बेचते हैं, अपनी सलाह बेचते हैं बहुत अच्छे अच्छे बड़े वकील या बहुत अच्छे अच्छे बड़े सलाहकार आपको तीन अंकवाले दिखाई देंगे ये अपनी स्किल से पैसा कमाते हैं, अपनी वानी से पैसा कमाते हैं, सामान बेचकर पैसा नहीं कमाते हैं अब करियर की अगर बात करें तो करियर की शुरुआत में लगभग उम्र के 28-30 साल तक इनको बहुत संघर्ष करना पड़ता है उम्र के 30 साल तक इनका संघर्ष जादा रहता है और आम तोर पर 20 वर्ष के बाद इनका करियर जादा बेहतर शुरू होता है ऐसा देखा गया है उम्र के जब 30 वर्ष इनके पूरे हो जाते हैं तब इनके करियर में सफलता की संभावनाएं जादा बनती हैं अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं और आपका अंक तीन है तो आप भगवान विश्नु की श्री हरी की उपासना करें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और तीन अंक वालों को मैं बता दूँ कि आप रोज सवेरे विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें या रोज सवेरे 108 बार एक मंत्र पढ़ें ओम नमो नारायडाय ओम नमो नारायडाय इस मंत्र का नित्य प्राता जब करें या विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें आपका करियर अच्छा रहेगा साल 2023 में आपका करियर भी बदलेगा और जिस थान पर नौकरी करते हैं जिस एरिया में नौकरी करते हैं वो एरिया भी वो स्थान भी आपका बदल जाएगा अब हो सकता है आप दिल्ली में नौकरी करते हूँ आप गुडगाओं चले जाए आप दिल्ली में नौकरी करते हूँ बैंगलोर हैजराबाद चले जाए यानि साल 2023 में करियर में बदलाव करेंगे और करियर में बदलाव की अलामा आपके स्थान में भी बड़े परिवर्तन होंगे, ये संभावना दिखती है अगर आपकी जन्म की तारीख महीने की चार तारीख है तेरा तारीख है बाइस तारीख है या इकतिस तारीख है तो आपका जो मुख्य नंबर है आपका जो बेसिक अंक है वो है चार चार नंबर को अंक जोतिश में सरवाधिक रहस्यमई अंक माना जाता है औकल्ट पावर के साथ इनको हम सब मानते हैं इस अंक का जो स्वामी है वो है राहू इसलिए चार अंक वालों का संबंध होता है राहू के साथ आम तोर पर सिक्षा में उतार चड़ाओ बना रहता है सिक्षा लगातार स्मूथली नहीं चलती हां रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं और उसमें भी बाधाएं बहुत आती हैं कभी कभी घर की जिम्मेदारियों की वज़ा से भी इनके लिए पढ़ाई कर पाना थोड़ा कथिन हो जाता है ये पढ़ते कुछ और हैं करते कुछ और हैं पढ़ाई करी इंजीनियरिंग की और काम कर रहे हैं रिस्टोरेंट का, पढ़ाई करी होटल मैनेजमेंट की और नोकरी कर रहे हैं टीचिंग की, पढ़ते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, अक्सर इनका करियर अचानक से जीवन में सामने आता है और अचानक से उस करियर को Adopt कर लेते हैं अब चार अंक वालों के लिए Computer Electrical, Electronics जोतिश और Marketing के ख्शेतर उत्तम होते हैं जिन ख्शेत्रों में Technology हो जिन ख्शेत्रों में रहस्य हो या जिन ख्शेत्रों में चीजों की गहराई तक जाना होता हो ऐसे खेत्र इनको ज़ादा सूट करते है सामान्यतह कम आयू से करियर शुरू हो जाता है इनका आम तोर पे चार अंक वालों का करियर उम्र के 22-23 साल के आसपास से शुरू होता है और वहां से ये पैसा कमाना शुरू कर देते है अगर आपका अंक चार है तो चार अंक के बारे में तो ये जान लीजिए कि चार अंक वालों का जीवन कभी सीधा नहीं चलता वो हमेशा उतार चड़ाओ के साथ ही चलता है चाहे वो करियर हो चाहे वो विवा हो चाहे वो उनकी जिन्दगी हो तो अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं और आपका नमबर चार है तो भगवान शिव की उपासना आपके लिए लाबकारी रहेगी जितना संभव हो रोज सुबा शिव जी को जल चड़ाएं और सुबा के समय रोज 108 बार नमबर शिवाय का जब करें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में अगर कोई बड़ा निर्ड़े लेने जा रहे हैं कि मैं अब नौकरी छोड़कर व्यवसाय करूंगा या मैं ये व्यवसाय बंद करके कोई और काम करूंगा कोई बहुत बड़ा निर्ड़े अगर साल 2023 में आप लेने जा रहे हैं तो उसको लेकर के सावधान रहिएगा बहुत सोच विचार करके निर्ड़े लीजिएगा वही आपके लिए बेहतर होगा अब बात करते हैं नंबर पांच की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की पांच तारीख है 14 तारीख है या 23 तारीख है तो आपका जो मुख्य अंक है वो है पांच पांच अंक का जो स्वामी है उसे कहते हैं बुद्ध यानि मरकरी पांच अंक वालों का जो स्वामी होता है पांच अंक पर जिस ग्रह का प्रभाव होता है वो ग्रह होता है बुद्ध आम तोर पर इनकी सिक्षा मध्यम रहती है इनकी सिक्षा एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई ठीक तरीके से कर लेते हैं लेकिन नॉर्मल स्टुडेंट होते हैं एवरेज विद्यारती होते हैं पाँच अंकवाले पैसे को जानने में और पैसे को समझने में बड़े मास्टर होते हैं कितना पैसा कहां से लाना है और कितना पैसा कहां पर खर्च होगा इसको लेकर के बहुत alert रहते हैं तो पाँच अंकवालों के लिए बैंक का छेत्र, फाइनेंस का छेत्र, मार्केटिंग का छेत्र और commerce का खेत्र इनके लिए उत्तम होता है जहां पर पैसे रुपए का लेंदेन होता हो पहले नंबर पे या दूसरे नंबर पे जहां पर चीजों को manage किया जाता हो जहां पर चीजों का management देखा जाता हो ऐसे खेत्र इनके लिए बहुत उत्तम होंगे और पांच अंक वाले भी दो अंक के जैसे बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं तो हर तरह की स्थिती को अच्छी तरह से मैनेज कर सकते हैं अच्छी तरह से मैनेज कर लेते हैं इनका करियर शुरुआत में कुछ और होता है शुरुआत करते हैं किसी छोटी नौकरी से, किसी छोटे कारोबार से और बाद में अपना करियर बदल करके ये अच्छी जगह पे जाते हैं आम तोर पे उम्र के 24-25 साल से इनका करियर शुरू होता है और उसके बाद इनके सफलता की संभावनाएं जादा हो जाती है और पाँच है अंक पाँच है तो करियर में सफलता के लिए भगवान गणेश की उपासना करें बहुत अच्छा होगा रोज सुबह भगवान गणेश को दूरुवा अर्पित करें गणपती अथर्व शीर्स का पाठ करें या ओम गण गणपते ये नमह इस मंत्र का जब करें आपके लिए बहुत शुब होगा साल 2023 में ये एक साथ अलग अलग बहुत सारे काम करने का प्रयास करेंगे और वो इनके लिए बहतर होगा छोटे छोटे बहुत सारे काम ये कर सकते हैं इसकी संभावना इनके लिए बनती है अंक छे की बात करते हैं अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की छे तारीख है पंदरा तारीख है या चौबीस तारीख है तो आपका मुख्य अंक है छे छे अंक का जो स्वामी है वो है शुक्र यानि वेनस छे अंक का संबंध होता है शुक्र के साथ सिक्षा के मामले में ये काफी परिवर्तन करते हैं शुरुवात में डॉक्टर बनना चाहते हैं, डॉक्टरी में सलेक्षन नहीं होता, टीचिंग में आ जाते हैं या शुरुवात से सिविल सर्विस की तैयारी करना चाहते हैं, वहां सलेक्षन नहीं होता, किसी और छेतर में चले जाते हैं यानि target कुछ और होता है, परिडाम कुछ और होते हैं, सिख्षा के मामले में बार बार परिवर्तन करते हैं और तब जाकर एक छेतर में रास्ता बना पाते हैं और आम तोरपे इनका रास्ता बनता है उम्र के 28-30 साल के आसपास या इनके विवाह के बाद अगर आपका नंबर छे नंबर है तो आपके लिए फिल्म, मीडिया, चिकित्सा, रसायन यानि केमिकल, आभूशन, सौंदर्य और सिख्षा का छेत्र उत्तम रहेगा इनसे संबंदित छेत्रों में अगर आप कोशिश करें तो लाब होने की संभावना जरूर बनेगी खास तोर से अगर छे अंक वाले मीडिया में, फिल्म में, क्रियेटिविटी के सेक्टर में, लिखने में, म्यूजिक में अगर जाएं तो सफलता इनको जल्दी और ज़्यादा मिल पाती है करियर इनका जल्दी शुरू होता है, आम तोर पे 24 साल के आसपास करियर शुरू हो जाता है, लेकिन ये सफल होते हैं ज़्यादा तर उम्र के 30 वर्ष के बाद अगर आप अपने करियर में सफलता पाना चाहते हैं और आपका नंबर है 6, आपका अंक है 6, तो मा लक्ष्मी की उपासना करना आपके लिए फाइदे मन्द होगा, रोज लक्ष्मी जी के सामने दीपक जला करके उनसे प्रातना करें आपको लाब होगा और याद रखिये लक्ष्मी जी की पूजा अकेले नहीं की जाती, तो अगर आप लक्ष्मी जी की पूजा करेंगे, तो साथ में भगवान गडेश की या भगवान विश्नु की पूजा भी जरूर करियेगा, वो आपके लिए जरूरी होगा साल 2023 में पक्के तौर पर आपके करियर में परिवर्तन होगा, प्रमोशन, एप्रेजल, इंक्रिमेंट होने की संभावना है और इस साल में आप स्थान बदल करके किसी नई जगा पर जा करके रहने का, किसी नई जगा पर जा करके काम करने का विचार कर सकते हैं अगर आपकी जर्म की तारीख किसी भी महीने की साथ तारीख है, सोला तारीख है या पच्चिस तारीख है तो आपका जो बेसिक नंबर है, आपका जो मुख्य नंबर है वो है साथ और साथ का संबंद होता है केतू के साथ सामान्यतह साथ अंकवाले पढ़ाई में बड़े ब्रिलियंट नहीं होते academics जो है पढ़ाई का जो मामला है वो इनके लिए साधारन होता है मध्यम रहता है लेकिन ये intelligent बहुत होते हैं बुद्धिमान बहुत होते हैं creative बहुत होते हैं degree और पढ़ाई साधारन होती है लेकिन बुद्धिमान बहुत और creative बहुत होते हैं किस पुरानी चीज को नए तोर से कैसा कर देना है या नए नए आइडियाज आना नए नए सोच विचार आना या चीजों को अच्छी तरह से present करना ये साथ अंकवाले जानते हैं आपके लिए engineering का छेत्र, तकनीक, management, creativity, philosophy यानि दर्शन या यात्राओं का छेत्र अच्छा होता है साथ अंकवाले लिखते बहुत अच्छा हैं अगर इनको थोड़ा guide किया जाए तो बड़ी अच्छी किताबें, बड़ी अच्छी script, बहुत अच्छी story ये सब लिख सकते हैं और बड़े अच्छे philosopher भी होते हैं, अगर इनका interest दर्शन शास्त्र में चला गया, philosophy में चला गया, गीता का अध्यन करने लगे तो आप समझेए कि इनका जीवन बदल जाता है, लेकिन इनकी मुश्किल ये है कि एक जगा पर टिक करके नई रह पाते बहुत जल्दी इनको बोरियत होने लगती है कि पांच साल से ही जगा नौकरी कर रहा है, नौकरी बदल लो तो साथ अंक वाले intelligent होते हैं, बुद्धिमान होते हैं, और सही दिशा मिले तो तरक्की भी काफी करते हैं करियर में इनके आप देखेंगे साथ अंकवालों के कि हर 4-5 साल में इनके या इनके जीवन साथी के करियर में उतार चढ़ाव जरूर आता है, ऐसा इंटर्वल के साथ फिक्स होता है, आता जाता रहता है, ऐसा देखा गया है एक समय के बाद अपना काम करना पसंद करते हैं बहुत समय तक नौकरी करने में विश्वास नहीं रखते कुछ समय तक लगभग उम्र के 34-35 साल तक आप इनको देखेंगे कि ये नौकरी करेंगे या किसी के अंडर में काम करेंगे 34-35 साल के बाद ये अपना काम करना पसंद करते हैं और अपना काम बढ़िया तरीके से आगे बढ़ा पाते हैं अगर आप करियर में सफलता चाहते हैं तो आपको भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए जितना आप शिव जी की पूजा करेंगे उतना ही जादा आपके लिए बेहतर होगा रोज, सुबह, शाम, नमह, शिवाय का जब करिये जब भी मौका मिले किसी भी जगा जा रहे हैं वहाँ शिव जी के दर्शन करते रहे हैं क्योंकि आप यात्राएं बहुत करते हैं तो हर स्थान पर जो पवित्र शिव मंदिर है उसमें दर्शन करते रहे है साल 2023 में आपको करियर में हर तरह की सफलता मिल सकती है साल 2023 आपका ही साल है तो करियर में आपको आउट ओफ टर्न बिना किसी प्रयास के सफलता मिलेगी ये संभावना दिखती है बात करते हैं अंक आठ की अगर आपका जन्म दिन किसी भी महीने की आठ तारीख को हुआ है सत्रा तारीख को हुआ है या छबीस तारीख को हुआ है तो आपका मुख्य अंक है आठ और आठ के स्वामी होते हैं शनी यानि आपके जर्म की तारीख का संबंद है शनी के साथ आठ अंक वालों की सिक्षा अच्छी होती है और बहुत सारी पढ़ाई बहुत लंबे समय तक ये करते ही रहते हैं लेकिन रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं छे मेहने नौकरी की फिर कोई डिप्लोमा कर लिया फिर एक साल नौकरी की फिर कोई और कोर्स कर लिया तो सिक्षा की स्थिती अच्छी रहती है लेकिन रुक रुक कर और टूट टूट कर सिक्षा इनकी हो पाती है अक्सर देर होती है पढ़ाई में लेकिन जो मन्चाही सिख्षा ये चाहते हैं जिस तरह की पढ़ाई करना ये चाहते हैं वो पढ़ाई ये निश्चित रूप से कर ले जाते हैं वो पढ़ाई इनकी निश्चित रूप से पूरी हो जाती है आठ अंक वालों के लिए फैक्ट्री का काम, इंड़स्ट्री, लोहा, कोईला, सिक्षा और कानून के छेत्र आपके लिए उत्तम होते हैं अब आठ अंक शनी का अंक होता है तो आठ अंक वालों के साथ एक बात समझे है कि ये कोई भी नौकरी करते हैं, इनको मेहनत थोड़ी जादा करनी पड़ती है दूसरों का काम भी अपने सर पे ले लेते हैं, दूसरों की जिम्मेदारियां भी ले लेते हैं इसलिए अब जादा तर देखेंगे आठ अंक वालों को कि वो दो घंटा ओफिस में जादा बिताते हैं क्योंकि वो मेहनत जादा करने के आदी होते हैं दूसरा ये है कि आठ अंक के साथ एक बात बड़ी प्रॉमिनेंट होती है कि आठ अंक वाले उम्र के 40 साल से लेके 60 साल तक जीवन में जादा सफलता पाते हैं इस उम्र में सफलता की संभावनाएं सर्वोत्तम होती है और आठ अंक वाले अपने जन्म स्थान से अपने नेटिव प्लेस से जितना दूर जाएं करियर उनके लिए उतना ही अच्छा होता है गैसा पहले बताया कि करियर की शुरुवात इनकी जल्दी होती है 22 साल की उम्र में आम तोर पे करियर शुरू होता है लेकिन करियर में सफलता पहली मिलती है 30 साल की उम्र में और दूसरी सफलता मिलती है 49-40 साल के बाद अब अगर आपका नंबर आठ है आप आठ के अंक से प्रभावित हैं तो करियर में सफलता के लिए आपको शनी देव की उपासना करनी चाहिए रोज शाम को 108 बार अगर आप शनी मंतर का जब करें ओम शनग शनेशराय नमहां एस मंतर का रोज शाम को 108 बार जब करें आपके लिए बहुत अच्छा होगा ऐसा लग रहा है कि साल 2023 में आप अपने पुराने करियर को छोड़ करके पुराने करियर को त्याक करके नए करियर की शुरुआत कर पाएंगे बात करते हैं अंतिम मूझ अंक की जो है नो नमबर अगर आपकी जन्म की तारीक किसी भी महीने की नो तारीक है 18 तारीक है या 27 तारीक है तो आपके उपर जिस ग्रह का प्रभाव है वो ग्रह है मंगल आपकी जन्म की तारीख का संबंध है मंगल के साथ और नौ अंक वालों की सिक्षा की स्थिती मध्यम रहती है एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई इनकी आम तोर पर कुछ अलग तरह की सिक्षा ग्रहन करते हैं जैसे कला के छेतर में चले गए परिवार में सब इंजीनियर हैं अपने आर्ट के फिल्ड में चले गए या परिवार में सारे लोग प्रसाशनिक सेवा में हैं अपने टीचिंग में चले गए कुछ अलग तरह की कुछ हट करके सिक्षा ग्रहन करते हैं ऐसा देखा गया है नौ अंक बड़ा उर्जावान अंक है बड़ी ताकत होती है नौ अंक के पास मंगल की अपूर्व शक्ती होती है इसलिए नौ अंक वाले अगर सेना में जाएं पुलिस में जाएं प्रसाशन में जाएं फैक्टरी का जमीन का काम करें या ऐसा काम करें जहां पर मेहनत जादा करनी पड़ती हो तो वो छेतर इनके लिए बहुत बढ़िया रहता है नौ अंक वालों को एक बात समझनी चाहिए कि आप कोशिश करिए कि आप ऐसे छेतर में जाएं जहां पर आपका वर्चस्व कायम रहे क्योंकि नौ अंक वाले किसी के अंडर में नहीं रहेंगे और अगर रहेंगे तो अपने बॉस के उपर सवार हो जाएंगे ये कहीं भी रहें लोगों को अपनी बात मनवा लेते हैं इनके अंदर वो ताकत है वो खूबी है कि जो काम कोई नहीं करवा सकता दस लोगों से वो काम नौ अंकवाले समझा के बुझा के दबाव बना करके वो काम करवा लेते हैं करियर की शुरुवात इनकी काफी कम उम्र से हो जाती है 23 साल की उम्र में इनका करियर या 24 साल की उम्र में इनका करियर शुरू हो जाता है तो 9 अंक वाले बड़े उर्जावान हैं लेकिन 9 अंक वालों के करियर की एक बड़ी मुश्किलिये है कि ये किसी के अंडर में रहना पसंद नहीं करते और इसी वज़ा से इनके नौकरी में इगो क्लैश या बाधाएं आती रहती है अगर आपका अंक नौ का अंक है तो आप अपने करियर में सफलता के लिए हनुमान जी की उपासना करिए और हम सब जानते हैं कि हनुमान जी की पूजा तो घर घर में बच्पन से हम करते आ रहे हैं हनुमान चालिसा सुबा शाम एक एक बार पढ़िए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में कोई रिस्क मत लीजिएगा अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि मैं नौकरी बदलूँगा या नौकरी छोड़ करके मैं व्यापार में जाऊंगा ऐसा कोई भी गलत निर्ड़े मत लीजिएगा वरना आप मुश्किल में आएंगे जैसा आपका करियर चल रहा है वो बिलकुल ठीक है उसको उसी तरह से चलने दे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अब अलग-अलग अंकों के माध्यम से आपने समझ लिया कि आपका करियर कैसा हो सकता है करियर के बारे में कुछ अंकों के टिप्स आपको देते हैं कुछ नंबर के टिप्स आपको देते हैं जिन नंबरों का प्रियोग करके आप अपने करियर को बहुत अच्छा बना सकते हैं देखिए अगर आपको नौकरी में या करियर में पैसे की दिक्कत आ रही हो या पैसे की समस्या आ रही हो तो एक सफेद कागस पर वाइट पेपर पर गुलाबी रंग से 6 यानि 6 लिख करके अपने पास रखना शुरू कर दिजिए और इस 6 नंबर को हर साल में बदलते रहीएगा बढ़िया रहेगा अगर आप अपनी नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हो और नौकरी में परिवर्तन ना हो पा रहा हो तो आप एक नीले कागस पर या सफेद कागस पर ही सही ब्लैक पिन से या ब्लैक नंबर से 8 लिखिए 8 और इसको अपने पास रखना शुरू करिए आप नौकरी में बदलाव भी कर पाएंगे और अगर नौकरी नहीं मिल पा रही है तो आठ के अंग के प्रियोग से आपको नौकरी मिल जाएगी तीसरा नंबर है अगर आप प्रमोशन चाहते हों आप चाहते हों कि आपको उच्च पत की प्राप्ती हो तो आप एक सफेद कागस पर लाल रंग से लिखिए 19, 19, 19 और इस नंबर को अपने पास रखिए साल भर के लिए ये आपको करियर में उच्च पत देने में करियर में सफलता दिलाने में आपकी सहायता करेगा और सबसे कीमती नंबर अंक जोतिश का है नंबर 24, जीवन में अगर करियर से संबंदित या वैसे भी अगर कोई मुश्किल है आप एक सफेद कागस पर या गुलाबी कागस पर 24 लिख करके रखें और सफेद कागस पर अगर 24 लिख करके रखें तो ज़्यादा बहतर होगा 24 का नंबर बहुत मैजिकल नंबर है वो जीवन के संघर्ष को घटा देता है और जीवन में सफलता की मात्रा बढ़ा देता है तो अगर आप वाइट पेपर पर पिंक कलर से 24 लिख करके रखते हैं आपने पास तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव आपके पैसे के मामले में आपके करियर के मामले में और आपके सफलताओं के मामले में शुभ तरीके से जरूर पड़ेगा आज हम बात करेंगे आपके करियर के नंबर गेम की, आपके करियर की और आपके अंक की बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जनम की तारीख तो पता होती है लेकिन साल में कन्फ्यूज होते हैं कि मैं किस साल में पैदा हुआ, 65 में हुआ, छाचट में हुआ, ये कन्फर्म नहीं है, हाँ जनम की तारीख मुझे पता है और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको जन्म की तारीख तो पता है लेकिन जन्म का समय नहीं पता, स्थान नहीं पता तो ऐसी स्थिती में केवल और केवल अपनी जन्म तारीख से आप जान सकते हैं कि आपकी सिक्षा की स्थिती कैसी रहेगी, आपके पढ़ाई की स्थिती कैसी, आपका करियर कैसा और करियर में सफलता के लिए किस तरह के उपाय करनी चाहिए तो आज हम आपको बताएंगे आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपके करियर और आपकी पढ़ाई का पूरा हाल चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं, लेकिन सबसे पहले जानते हैं सप्ताह का मंत्र क्या है? इस सप्ताह का मंत्र है, om rudray namha बहुत बार ऐसा होता है कि परिवार में किसी परिजन का देहांत हो जाता है या किसी मित्र का देहांत हो जाता है और हम बहुत दुखी होते हैं उस दुख से उबर नहीं पाते अगर आपके जीवन में ऐसा हुआ है या आप उस दुख से गुजर रहे हैं तो आपके लिए ये मंत्र बहुत प्रभावशाली है मंत्र है ओम रूद्राय नमहा इस मंत्र का निरंतर अगर आप जब करेंगे तो किसी व्यक्ति के नर रहने पर जिस तरह का दुख पैदा होता है जीवन में उस दुख को समाप्त करना आसान होगा और जब भी आपके मन में दुख का भाव पैदा हो जब भी आपके मन में पीडा का भाव पैदा हो दो बार, चार बार, दस बार इस मंत्र को कहिएगा आपकी दुख, आपकी पीडा की स्थिती में सुधार होगा चलिए अपने विशे पर आते हैं हम आपको आज बताने वाले हैं कि आपकी जन्म की तारीख के हिसाब से आपकी सिक्षा कैसी होती है आपका करियर कैसा रहता है और साल 2023 में आपका करियर कैसा रहने वाला है सबसे पहले जानते हैं कि आपकी जन्म की तारीख का आपके करियर से क्या संबंध है देखिए आपकी जन्म की तारीख का संबंध किसी एक विशेश ग्रह से होता है जो basic number है, मूल अंक हैं, वो कुल मिलाके 1 से लेकर 9 तक हैं उसके बाद 10 या 10 के आगे के जो number हैं, वो मूल अंक नहीं हैं, वो compound number हैं तो मूल अंक 1 से लेकर 9 तक हैं और हर अंक का संबंध एक विशेश ग्रह से है उस ग्रह से व्यक्ती का जीवन पूरी तरह से निर्धारित होता है अगर आपका number 1 है, तो आप सूरी से प्रभावित रहेंगे जीवन भर अगर आपका number 6 है, तो आप पूरी तरह से जीवन में शुक्र से प्रभावित रहेंगे तो जिस तरह का नंबर है आपकी जन्म की तारीख का उस तरह का ग्रह पूरी तरह से आपके जीवन को निर्धारित करेगा और उसी ग्रह से संबंद रखता हुआ करियर व्यक्ति आम तोर पर अपने जीवन में चुनता है जिस तरह के नंबर का जिस तरह के अंक का आपके उपर ज़्यादा प्रभाव होता है वैसे ही करियर की तरफ आप जाते हैं या वैसे ही करियर का चुनाव करते हैं अगर उसके विपरीत दिशाओं में करियर होता है तो व्यक्ति के जीवन में बाधा आ जाती है यानि अगर आपका अंक कहता है कि आपको व्यापार करना चाहिए और आप नौकरी करने लगते हैं तो आपकी नौकरी में बाधाय आनी शुरू हो जाती है यानि जिस तरह के करियर का इशारा होता है उस तरह के करियर की तरफ जाना चाहिए अलग-अलग वर्षों का और अलग-अलग महीनों का भी अंक होता है जैसे मान लिया दो हजार तेईस का अंक है साथ और दो हजार तेईस में अपरेल का अंक है चार तो दो हजार तेईस में अपरेल का जो अंक है वो हो जाएगा दो क्योंकि वो हो जाएगा ग्यारा तो अलग-अलग वर्षों और अलग-अलग महीनों के अंक होते हैं और इन अंकों का प्रभाव आपके जीवन पर जरूर पड़ता है यानि अगर हम बहुत गहराई से समझना चाहें तो केवल आपकी जनम की तारीक से जान सकते हैं किस महीने में आपके लिए मुश्किलें पैदा होंगी तो अगर आपको अपने जनम का साल नहीं पता है जनम का समय नहीं पता है कोई बात नहीं केवल जनम की तारीक के आधार पर भी आप बहुत कुछ जान सकते हैं और बहुत कुछ पा सकते हैं बात करते हैं नमबर एक की वन नमबर की अगर आपकी जनम की तारीख किसी भी महीने की एक तारीख है दस तारीख है उननीस तारीख है या अठाइस तारीख है तो इसको जोड़ करके देखिए इसका नमबर आता है एक यानि ये एक नमबर वाले लोग हैं और एक नमबर वाल का संबन्द होता है सूर्य के साथ यानि जिनकी भी जन तारीख का जोड टोटल एक आता है उनका संबन्द होता है सूर्य से इंकी सिक्षा में सामान निरूप से बाधाएं आती ही हैं आम तोर पर आप देखेंगे कि एक अंकवालों की शुरुवाती सिक्षा बहुत अच्छी होती है जो मिडल एज की सिक्षा है जो मध्ध की सिक्षा है आम तोर पे 15-16 साल से लेके 28-30 साल तक वहाँ पर थोड़ी प्राबलम होती है उसके बाद ठीक हो जाता है यानि मध्य में सिक्षा प्राप्ट करने में इनको दिक्कत होती है अगर आपका नंबर एक है तो आपके लिए साशन का छेत्र प्रसाशन का छेत्र चिकित्सा का छेत्र और राजनीती का छेत्र आपको फाइदा पहुँचा सकता है इन छेत्रों में सफलता पाने की संभावना आपके लिए ज़ादा होती है अगर आपका अंक एक है तो आप किसी भी छेत्र में रहिए आप स्विद्याले के अध्यापक बन जाएं या चतुर्त श्रेडी के करमचारी बन जाएं जिस भी छेत्र में रहेंगे उस छेत्र का नेत्रित्व करेंगे लीडिंग केपैसिटी नेत्रित्व करना एक अंक वालों के पास जरूर होता है इसलिए अगर ये छोटी जगां पे भी रहेंगे तो वहाँ पे भी चीजों को कंट्रोल करेंगे नेत्रित्व करेंगे इसकी संभावना रहती है जीवन के आरंब से ही इनके करियर की शुरुआत हो जाती है यानि आम तोर पे एक अंक वालों का करियर उम्र के 18-20 साल से ही शुरू हो जाता है करियर इनका थोड़ा जल्दी शुरू होता है अब करियर को बहतर बनाना चाहते हैं आपका जो भी करियर हो अगर अंक एक है आपका और आप चाहते हैं कि आपका करियर अच्छा हो तो आपको भगवान सूर्य की उपासना करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल भगवान सूरी को समर्पित करें सूरी देव के मंत्र का जब करें या आदित्य हृदय इस्तोत्र का पाठ करें रोज सवेरे ऐसा करना आपके लिए बहुत अच्छा होगा यानि आप अगर करियर में किसी भी तरह की मुश्किल से परेशान है और आपका अंक एक है तो सूरी देव की उपासना करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में अगर हम देखें तो आपके करियर में थोड़ा सा उतार चड़ाव दिख रहा है इसलिए साल 2023 में सूर्य की निरंतर पूजा करने से आपको लाब अवश्य होगा अगर आपके जन्म की तारीख है महीने की दो तारीख ग्यारा तारीख बीस तारीख या उनतिस तारीख तो इसका मतलब यह है कि आपका जो बेसिक नंबर है आपका जो मुख्य नंबर है वो है दो और अगर आपका मुख्य नंबर दो नंबर है तो आपके करियर से इसका क्या संबंद है देखिए दो नंबर वालों का संबंद होता है पूरी तरह से चंद्रमा के साथ मून के साथ अगर आपका नंबर दो है तो आपका जो मुख्य ग्रह है आपका जो मुख्य प्लैनेट है वो ग्रह है चंद्रमा और ये काफी परिश्रम से अपनी सिख्षा पूरी करते हैं आम तोर पे दो अंकवालों की सिख्षा अच्छी होती है लेकिन बीच में एक बार जटका जरूर लगता है तो ये बहुत परिश्रम करते हैं तब जाकरके इनकी सिख्षा पूरी होती है ऐसा देखा गया है मेहनत के बाद ही सिख्षा इनकी पूरी हो पाती है अगर हम इनके खेत्र की बात करें तो दो अंकवालों के लिए कला का छेत्र, फिल्म का छेत्र, चेकित्सा का छेत्र, नेवी का छेत्र, सिख्षा का छेत्र और खान-पान का जो छेत्र है, खान-पान का जो फील्ड है वो इन्हें सूट करता है ये बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं अगर हम करियर में इनके गुण देखें कि करियर में इनके गुण क्या है, करियर में इनकी ताकत क्या है, तो अंक दो वाले बड़े अच्छे मेनेजर होते हैं और कठिनाईयों को सरलता से सुलजा लेते हैं दो अंक वाले अगर किसी भी जगह काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं या अपना स्वतंत्र काम कर रहे हैं, आप इनसे बात करके देखिए तो आप देखेंगे कि आपकी समस्याएं सुलज गई हैं क्योंकि ये कठिन से कठिन समस्या को सुलजा लेते हैं और कठिन से कठिन इस्थिती को पार कर जाते हैं अपनी मेहनत की बज़ा से और अपनी बुद्धी की बज़ा से आम तौर पर करियर की शुरुवात में इनको विलम्ब होता है थोड़े समय तक शुरू में लगभग 23-24 साल की उमर तक करियर शुरू करते हैं फिर ब्रेक होता है और फिर 28-30 के बाद जो करियर होता है वही करियर इनका लंबे समय तक चलता है तो आम तोर पर करियर की शुरुवात में इनके लिए विलंब की संभावना बनती है अगर आपका नंबर दो है और आप चाहते हैं कि आप करियर में सफलता पा सकें करियर में आपको सफलता मिले तो इसके लिए भग्मान शिव की उपासना आपको करनी चाहिए रोज सुबह एक लोटा जल भगवान शिव को समर्पित करें और रोज सुबह शाम दोनों समय 108 बार नमः शिवाय का जब करें अगर आप ऐसा नियमित रूप से करें तो निश्चित रूप से करियर की जो भी बाधाएं आपके जीवन में हैं वो बाधाएं आपकी दूर हो जाएंगे साल 2023 में आपको अपने करियर में बड़े बदलाव करने पड़ सकते हैं इस साल में आप अपने करियर में बड़े बदलाव जरूर करेंगे और अगर ये बड़ा बदलाव होता है इस साल में आपके करियर में तो ये बड़ा बदलाव आपके लिए फाइदे मंद बना रहेगा बात करते हैं नमबर 3 की यानि अंक 3 की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की 3 तारीख है 12 तारीख है 21 तारीख है या 30 तारीख है तीन, बारह, इकिस या तीस तारीख को अगर आपका जन्म हुआ है तो आपका जो मुख्य अंक है वो अंक है तीन, थ्री आपके अंक का सीधा संबंद होता है ब्रिहस्पती के साथ जुपिटर के साथ और तीन अंक वालों को सामान्यतह अंक जोतिश में बुद्धिमान और ज्यानवान माना जाता है इसलिए अंक तीन वालों के सिक्षा की स्थिती और बुद्धी की स्थिती हमेशा अच्छी रहती है इनको सिक्षा के खेत्र में, धर्म में, कानून में, मीडिया में और सलाहकारिता में कंसल्टेंसी काउंसिलिंग के छेतर में लाब होता है तीन अंक वाले ज़्यादा तर सामान नहीं बेचते अपनी स्किल बेचते हैं, अपना दिमाग बेचते हैं, अपनी सलाह बेचते हैं बहुत अच्छे अच्छे बड़े वकील या बहुत अच्छे अच्छे बड़े सलाहकार आपको तीन अंकवाले दिखाई देंगे ये अपनी स्किल से पैसा कमाते हैं, अपनी वानी से पैसा कमाते हैं, सामान बेचकर पैसा नहीं कमाते हैं अब करियर की अगर बात करें तो करियर की शुरुआत में लगभग उम्र के 28-30 साल तक इनको बहुत संघर्ष करना पड़ता है उम्र के 30 साल तक इनका संघर्ष जादा रहता है और आम तौर पर पीस वर्ष के बाद इनका करियर जादा बेहतर शुरू होता है ऐसा देखा गया है उम्र के जब तीस वर्ष इनके पूरे हो जाते हैं तब इनके करियर में सफलता की संभावनाएं जादा बनती हैं अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं और आपका अंक तीन है तो आप भगवान विश्नु की श्री हरी की उपासना करें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और तीन अंक वालों को मैं बता दूँ कि आप रोज सवेरे विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें या रोज सवेरे 108 बार एक मंत्र पढ़ें ओम नमो नारायडाय ओम नमो नारायडाय इस मंत्र का नित्य प्राता जब करें या विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें आपका करियर अच्छा रहेगा साल 2023 में आपका करियर भी बदलेगा और जिस स्थान पर नौकरी करते हैं जिस एरिया में नौकरी करते हैं वो एरिया भी वो स्थान भी आपका बदल जाएगा अब हो सकता है आप दिल्ली में नौकरी करते हूं आप गुडगाओं चले जाएं आप दिल्ली में नौकरी करते हूं बैंगलोर हैजराबाद चले जाएं यानि साल 2023 में करियर में बदलाव करेंगे और करियर में बदलाव के अलामा आपके स्थान में भी बड़े परिवर्तन होंगे ये संभावना दिखती है अगर आपकी जन्म की तारीख महीने की चार तारीख है 13 तारीख है 22 तारीख है या 31 तारीख है तो आपका जो मुख्य नंबर है आपका जो बेसिक अंक है वो है चार चार नंबर को अंक जोतिश में सरवाधिक रहस्यमई अंक माना जाता है ओकल्ट पावर के साथ इनको हम सब मानते हैं इस अंक का जो स्वामी है वो है राहू इसलिए चार अंक वालों का संबंध होता है राहू के साथ आम तोर पर सिक्षा में उतार चड़ाओ बना रहता है सिक्षा लगातार स्मूथली नहीं चलती हां रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं और उसमें भी बाधाएं बहुत आती हैं कभी कभी घर की जिम्मेदारियों की वज़ा से भी इनके लिए पढ़ाई कर पाना थोड़ा कठिन हो जाता है यह पढ़ते कुछ और हैं करते कुछ और हैं पढ़ाई करी इंजीनियरिंग की और काम कर रहे हैं रिस्टोरेंट का पढ़ाई करी होटल मैनेजमेंट की और नोकरी कर रहे हैं टीचिंग की पढ़ते कुछ और हैं करते कुछ और हैं अकसर इनका करियर अचानक से जीवन में सामने आता है और अचानक से उस career को adopt कर लेते हैं अब चार अंक वालों के लिए computer, electrical electronics, जोतिश और marketing के ख्षेतर उत्तम होते हैं जिन ख्षेतरों में technology हो, जिन ख्षेतरों में रहस्य हो या जिन छेत्रों में चीजों की गहराई तक जाना होता हो ऐसे छेत्र इनको ज़्यादा सूट करते है सामान नितह कम आयू से करियर शुरू हो जाता है इनका आम तोर पे चार अंक वालों का करियर उम्र के 22-23 साल के आसपास से शुरू होता है और वहां से ये पैसा कमाना शुरू कर देते हैं अगर आपका अंक चार है तो चार अंक के बारे में तो ये जान लीजिए कि चार अंक वालों का जीवन कभी सीधा नहीं चलता वो हमेशा उतार चड़ाओ के साथ ही चलता है चाहे वो करियर हो चाहे वो विवा हो चाहे वो उनकी जिन्दगी हो तो अगर आप अपने करियर में सफलता चाहते हैं और आपका नंबर चार है तो भगवान शिव की उपासना आपके लिए लाबकारी रहेगी जितना संभव हो रोज सुबा शिव जी को जल चणाएं और सुबा के समय रोज 108 बार नमः शिवाय का जब करें आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में अगर कोई बड़ा निर्ड़य लेने जा रहे हैं कि मैं अब नौकरी छोड़कर व्यवसाय करूँगा या मैं ये व्यवसाय बंद करके कोई और काम करूँगा कोई बहुत बड़ा निर्ड़य अगर साल 2023 में आप लेने जा रहे हैं तो उसको लेकर के सावधान रहिएगा बहुत सोच विचार करके निर्ड़य लीजिएगा वही आपके लिए बेहतर होगा अब बात करते हैं नंबर पांच की अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की पांच तारीख है चौदा तारीख है या तेईस तारीख है तो आपका जो मुख्य अंक है वो है पांच पांच अंक का जो स्वामी है उसे कहते हैं बुद्ध यानि मरकरी पांच अंक वालों का जो स्वामी होता है पाँच अंक पर जिस ग्रह का प्रभाव होता है वो ग्रह होता है बुद्ध आम तोर पर इनकी सिक्षा मध्यम रहती है इनकी सिक्षा एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई ठीक तरीके से कर लेते हैं लेकिन नॉर्मल स्टुडेंट होते हैं पाँच अंक वाले पैसे को जानने में और पैसे को समझने में बड़े मास्टर होते हैं कितना पैसा कहां से लाना है और कितना पैसा कहां पर खर्च होगा इसको लेकर के बहुत अलर्ट रहते हैं तो पाँच अंक वालों के लिए बैंक का छेत्र finance का छेतर, marketing का छेतर और commerce का छेतर इनके लिए उत्तम होता है जहां पर पैसे रुपए का लेन देन होता हो पहले नमबर पे या दूसरे नमबर पे जहां पर चीजों को manage किया जाता हो जहां पर चीजों का management देखा जाता हो ऐसे छेत्र इनके लिए बहुत उत्तम होंगे और पांच अंक वाले भी दो अंक के जैसे बड़े अच्छे मैनेजर होते हैं तो हर तरह की स्थिती को अच्छी तरह से मैनेज कर सकते हैं अच्छी तरह से मैनेज कर लेते हैं इनका करियर शुरुआत में कुछ और होता है शुरुआत करते हैं किसी छोटी नौकरी से किसी छोटे कारोबार से और बाद में अपना करियर बदल करके ये अच्छी जगह पे जाते हैं आम तोर पे उम्र के 24-25 साल से इनका करियर शुरू होता है और उसके बाद इनके सफलता की संभावनाएं जादा हो जाती है पांच अंक वाले पढ़ाई में सामान ने होते हैं लेकिन करियर के मामले में बड़े मजबूत होते हैं अगर आपका नंबर पांच है अंक पांच है तो करियर में सफलता के लिए भगवान गणेश की उपासना करें बहुत अच्छा होगा रोज सुबह भगवान गणेश को दूरुवा अरपित करें गणपती अथर्व शीर्स का पाठ करें या ओम गण गणपते ये नमह इस मंतर का जब करें आपके लिए बहुत शुब होगा साल 2023 में ये एक साथ अलग अलग बहुत सारे काम करने का प्रयास करेंगे और वो इनके लिए बहतर होगा छोटे छोटे बहुत सारे काम ये कर सकते हैं इसकी संभावना इनके लिए बनती है अंक छे की बात करते हैं अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की 6 तारीख है 15 तारीख है या 24 तारीख है तो आपका मुख्य अंक है 6 6 अंक का जो स्वामी है वो है शुक्र यानि वेनस छे अंग का संबंध होता है शुक्र के साथ सिक्षा के मामले में ये काफी परिवर्तन करते हैं शुरुवात में डॉक्टर बनना चाहते हैं डॉक्टरी में सेलेक्षन नहीं होता टीचिंग में आ जाते हैं या शुरुवाद से civil service की तैयारी करना चाते हैं, वहाँ selection नहीं होता, किसी और छेतर में चले जाते हैं, यानि target कुछ और होता है, परिडाम कुछ और होते हैं, सिक्छा के मामले में बार बार परिवर्तन करते हैं, और तब जाकर एक छेतर में रास्ता बना पाते हैं, और आम के लिए फिल्म, मीडिया, चिकित्सा, रसायन यानि केमिकल, आभूशन, सौंदर्य और सिक्षा का छेत्र उत्तम रहेगा। इनसे संबंदित छेत्रों में अगर आप कोशिश करें तो लाब होने की संभावना जरूर बनेगी। खास तोर से अगर छे अंक वाले मीडिया में, फिल्म में, क्रियेटिविटी के सेक्टर में, लिखने में, म्यूजिक में अगर जाएं तो सफलता इनको जल्दी और जादा मिल पाती है। करियर इनका जल्दी शुरू होता है, आम तोर पे 24 साल के आसपास करियर शुरू हो जाता है, लेकिन ये सफल होते हैं ज्यादातर उम्र के 30 वर्ष के बाद। अगर आप अपने करियर में सफलता पाना चाहते हैं और आपका नंबर है 6, आपका अंक है 6, तो मा लक्षमी की उपासना करना आपके लिए फाइदेमंद होगा, रोज लक्षमी जी के सामने दीपक जला करके उनसे प्रातना करें आपको लाब होगा। और याद रखिये लक्षमी जी की पूजा अकेले नहीं की जाती, तो अगर आप लक्षमी जी की पूजा करेंगे, तो साथ में भगवान गडेश की या भगवान विश्नु की पूजा भी जरूर करियेगा, वो आपके लिए जरूरी होगा। साल 2023 में पक्के तौर पर आपके करियर में परिवर्तन होगा। प्रमोशन, एप्रेजल, इंक्रिमेंट होने की संभावना है। और इस साल में आप स्थान बदल करके किसी नई जगां पर जा करके रहने का, किसी नई जगां पर जा करके काम करने का विचार कर सकते हैं। अगर आपकी जर्म की तारीख किसी भी महीने की साथ तारीख है, सोला तारीख है या पच्चिस तारीख है, तो आपका जो बेसिक नमबर है, आपका जो मुख्य नमबर है वो है साथ. और साथ का संबंद होता है केतू के साथ सामान्यतह साथ अंकवाले पढ़ाई में बड़े ब्रिलियंट नहीं होते academics जो है पढ़ाई का जो मामला है वो इनके लिए साधारन होता है मध्यम रहता है लेकिन ये intelligent बहुत होते हैं बुद्धिमान बहुत होते हैं creative बहुत होते हैं डिगरी और पढ़ाई साधारन होती है लेकिन बुद्धिमान बहुत और creative बहुत होते हैं किस पुरानी चीज को नए तोर से कैसा कर देना है या नए नए ideas आना नई नई सोच विचार आना या चीजों को अच्छी तरह से present करना ये साथ अंकवाले जानते हैं आपके लिए engineering का छेत्र, technique, management, creativity, philosophy यानि दर्शन या यात्राओं का छेत्र अच्छा होता है साथ अंकवाले लिखते बहुत अच्छा हैं अगर इनको थोड़ा guide किया जाए तो बड़ी अच्छी किताबें, बड़ी अच्छी script, बहुत अच्छी story ये सब लिख सकते हैं और बड़े अच्छे philosopher भी होते हैं अगर इनका interest दर्शन शास्त्र में चला गया philosophy में चला गया गीता का अध्यन करने लगे तो आप समझें कि इनका जीवन बदल जाता है लेकिन इनकी मुश्किल ये है कि एक जगा पर टिक करके नई रह पाते बहुत जल्दी इनको बोरियत होने लगती है कि पांच साल से ही जगा नौकरी कर रहा है नौकरी बदल लो तो साथ अंकवाले इंटेलिजेंट होते हैं बुद्धिमान होते हैं और सही दिशा मिले तो तरक्की भी काफी करते हैं करियर में इनके आप देखेंगे साथ अंकवालों के कि हर चार पांस साल में इनके या इनके जीवन साथी के करियर में उतार चड़ाव जरूर आता है ऐसा इंटर्वल के साथ फिक्स होता है आता जाता रहता है ऐसा देखा गया है एक समय के बाद अपना काम करना पसंद करते हैं बहुत समय तक नौकरी करने में विश्वास नहीं रखते कुछ समय तक लगभग उम्र के 34-35 साल तक आप इनको देखेंगे कि ये नौकरी करेंगे या किसी के अंडर में काम करेंगे 34-35 साल के बाद ये अपना काम करना पसंद करते हैं और अपना काम बढ़िया तरीके से आगे बढ़ा पाते हैं अगर आप करियर में सफलता चाहते हैं तो आपको भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए जितना आप शिव जी की पूजा करेंगे उतना ही जादा आपके लिए बहतर होगा रोज, सुबह, शाम, नमह, शिवाय का जब करिए जब भी मौका मिले किसी भी जगा जा रहे हैं वहाँ शिव जी के दर्शन करते रहिए क्योंकि आप यात्राएं बहुत करते हैं तो हर स्थान पर जो पवित्र शिव मंदिर है उसमें दर्शन करते रहिए साल 2023 में आपको करियर में हर तरह की सफलता मिल सकती है साल 2023 आपका ही साल है तो करियर में आपको out of turn बिना किसी प्रयास के सफलता मिलेगी ये संभावना दिखती है बात करते हैं अंक आठ की अगर आपका जन्म दिन किसी भी महीने की आठ तारीख को हुआ है 17 तारीख को हुआ है या 26 तारीख को हुआ है तो आपका मुख्य अंक है आठ और आठ के स्वामी होते हैं शनी यानि आपके जन्म की तारीख का संभन्द है शनी के साथ आठ अंक वालों की सिक्षा अच्छी होती है और बहुत सारी पढ़ाई बहुत लंबे समय तक ये करते ही रहते हैं लेकिन रुक रुक कर पढ़ाई कर पाते हैं च्छा की इस्थिती अच्छी रहती है लेकिन रुक रुक कर और टूट टूट कर सिक्षा इनकी हो पाती है अक्सर देर होती है पढ़ाई में लेकिन जो मनचाही सिख्षा ये चाहते हैं जिस तरह की पढ़ाई करना ये चाहते हैं वो पढ़ाई ये निश्चित रूप से कर ले जाते हैं वो पढ़ाई इनकी निश्चित रूप से पूरी हो जाती है आठ अंक वालों के लिए फैक्टरी का काम, इंड़स्ट्री, लोहा, कोईला, सिक्षा और कानून के छेत्र आपके लिए उत्तम होते हैं अब आठ अंक शनी का अंक होता है तो आठ अंक वालों के साथ एक बात समझे है कि ये कोई भी नौकरी करते हैं, इनको मेहनत थोड़ी जादा करनी पड़ती है दूसरों का काम भी अपने सर पे ले लेते हैं, दूसरों की जिम्मेदारियां भी ले लेते हैं इसलिए आप जादा तर देखेंगे आठ अंक वालों को कि वो दो घंटा ओफिस में जादा बिताते हैं क्योंकि वो मेहनत जादा करने के आदी होते हैं दूसरा ये है कि आठ अंक के साथ एक बात बड़ी प्रॉमिनेंट होती है कि आठ अंक वाले उम्र के 40 साल से लेके 60 साल तक जीवन में ज़्यादा सफलता पाते हैं इस उम्र में सफलता की संभावनाएं सर्वोत्तम होती है और आठ अंक वाले अपने जन्म स्थान से अपने नेटिव प्लेस से जितना दूर जाएं करियर उनके लिए उतना ही अच्छा होता है गैसा पहले बताया कि करियर की शुरुवात इनकी जल्दी होती है 22 साल की उम्र में आम तोर पे करियर शुरू होता है लेकिन करियर में सफलता पहली मिलती है 30 साल की उम्र में और दूसरी सफलता मिलती है 49-40 साल के बाद देव की उपासना करनी चाहिए रोज शाम को 108 बार अगर आप शनी मंतर का जब करें ओम शंग शनेश्चराय नमहा ओम शंग शनेश्चराय नमहा इस मंतर का रोज शाम को 108 बार जब करें आपके लिए बहुत अच्छा होगा ऐसा लग रहा है कि साल 2023 में आप अपने पुराने करियर को छोड़ करके पुराने करियर को त्याक करके नए करियर की शुरुआत कर पाएंगे बात करते हैं अंतिम मूल अंक की जो है नो नमबर अगर आपकी जन्म की तारीख किसी भी महीने की नो तारीख है 18 तारीख है या 27 तारीख है तो आपके उपर जिस ग्रह का प्रभाव है वो ग्रह है मंगल आपकी जन्म की तारीख का संबंध है मंगल के साथ और 9 अंक वालों की सिक्षा की स्थिती मध्यम रहती है एवरेज होती है पढ़ाई लिखाई इनकी आम तोर पर कुछ अलग तरह की सिक्षा ग्रहन करते हैं जैसे कला के छेतर में चले गए परिवार में सब इंजीनियर हैं अपने आल्ट के फिल्ड में चले गए या परिवार में सारे लोग प्रसाशनिक सेवा में हैं अपने टीचिंग में चले गए कुछ अलग तरह की कुछ हट करके सिक्षा ग्रहन करते हैं ऐसा देखा गया है नो अंक बड़ा उर्जावान अंक है बड़ी ताकत होती है नो अंक के पास मंगल की अपूर्व शक्ती होती है इसी लिए नो अंक वाले अगर सेना में जाएं पुलिस में जाएं प्रसाशन में जाएं फैक्टरी का जमीन का काम करें या ऐसा काम करें जहां पर मेहनत जादा करनी पड़ती हो तो वो छेतर इनके लिए बहुत बढ़िया रहता है नो अंक वालों को एक बात समझनी चाहिए कि आप कोशिश करिए कि आप ऐसे छेतर में जाएं जहां पर आपका वर्चस्व कायम रहे क्योंकि नो अंक वाले किसी के अंडर में नहीं रहेंगे और अगर रहेंगे तो अपने बॉस के उपर सवार हो जाएंगे ये कहीं भी रहें लोगों को अपनी बात मनवा लेते हैं इनके अंदर वो ताकत है वो खूबी है कि जो काम कोई नहीं करवा सकता दस लोगों से वो काम नो अंक वाले समझा के बुझा के दबाव बना करके वो काम करवा लेते हैं करियर की शुरुवात इनकी काफी कम उम्र से हो जाती है 23 साल की उम्र में इनका करियर या 24 साल की उम्र में इनका करियर शुरू हो जाता है तो 9 अंक वाले बड़े उर्जावान हैं लेकिन 9 अंक वालों की करियर की एक बड़ी मुश्किलिये है कि ये किसी के अंडर में रहना पसंद नहीं करते और इसी वज़ा से इनके नौकरी में इगो क्लैश या बाधाएं आती रहती है अगर आपका अंक नौ का अंक है तो आप अपने करियर में सफलता के लिए हनुमान जी की उपासना करिए और हम सब जानते हैं कि हनुमान जी की पूजा तो घर घर में बच्पन से हम करते आ रहे हैं हनुमान चालिसा सुबा शाम एक एक बार पढ़िए आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा साल 2023 में करियर में कोई रिस्क मत लीजिएगा अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि मैं नौकरी बदलूँगा या नौकरी छोड़ करके मैं व्यापार में जाऊंगा ऐसा कोई भी गलत निर्ड़े मत लीजिएगा वरना आप मुश्किल में आएंगे जैसा आपका करियर चल रहा है वो बिलकुल ठीक है उसको उसी तरह से चलने दे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अब अलग-अलग अंकों के माध्यम से आपने समझ लिया कि आपका करियर कैसा हो सकता है करियर के बारे में कुछ अंकों के टिप्स आपको देते हैं कुछ नंबर के टिप्स आपको देते हैं जिन नंबरों का प्रियोग करके आप अपने करियर को बहुत अच्छा बना सकते हैं देखिए अगर आपको नौकरी में या करियर में पैसे की दिक्कत आ रही हो या पैसे की समस्या आ रही हो तो एक सफेद कागस पर वाइट पेपर पर गुलाबी रंग से 6 यानि 6 लिख करके अपने पास रखना शुरू कर दिजिए और इस 6 नंबर को हर साल में बदलते रहीएगा बढ़िया रहेगा अगर आप अपनी नौकरी में परिवर्तन करना चाहते हो और नौकरी में परिवर्तन ना हो पा रहा हो तो आप एक नीले कागस पर या सफेद कागस पर ही सही ब्लैक पिन से या ब्लैक नंबर से 8 लिखिए 8 और इसको अपने पास रखना शुरू करिए आप नौकरी में बदलाव भी कर पाएंगे और अगर नौकरी नहीं मिल पा रही है तो आठ के अंग के प्रियोग से आपको नौकरी मिल जाएगी तीसरा नंबर है अगर आप प्रमोशन चाहते हों आप चाहते हों कि आपको उच्च पद की प्राप्ती हो तो आप एक सफेद कागस पर लाल रंग से लिखिए 19, 19, 19 और इस नंबर को अपने पास रखिए साल भर के लिए ये आपको करियर में उच्च पद देने में करियर में सफलता दिलाने में आपकी सहायता करेगा और सबसे कीमती नंबर अंक जोतिश का है नंबर 24, जीवन में अगर करियर से संबंदित या वैसे भी अगर कोई मुश्किल है आप एक सफेद कागस पर या गुलाबी कागस पर 24 लिख करके रखें और सफेद कागस पर अगर 24 लिख करके रखें तो ज़्यादा बहतर होगा 24 का नंबर बहुत मैजिकल नंबर है वो जीवन के संघर्ष को घटा देता है और जीवन में सफलता की मात्रा बढ़ा देता है तो अगर आप वाइट पेपर पर पिंक कलर से 24 लिख करके रखते हैं आपने पास तो निश्चित रूप से इसका प्रभाव आपके पैसे के मामले में आपके करियर के मामले में और आपके सफलताओं के मामले में शुभ तरीके से जरूर पड़ेगा